Morning. Am I audible or not? चलिए शुरू करते हैं। कल का लेक्चर आप लोगों ने देखा, उसका भी हम रिकैप करेंगे। कल का लेक्चर समझ में आया, 50% समझ में आया, 20% समझ में आया, नहीं आया, डजेंट मैटर। कल का लेक्चर सिर्फ सुनने लायक था, ठीक है, एग्जाम ओरिएंटेड नहीं था। आज से जो हम पढ़ेंगे, जो सप्लाई चैप्टर शुरू होता है आपका, वो एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा, ठीक है। तो आज पूरा फोकस और अटेंशन रखना। जो सप्लाई चैप्टर है वो अप्रॉक्सीमेटली 7 से 8 मार्क्स का तो मिनिमम मिनिमम आता ही है। अपन इस पर डिटेल में मैं आपको बताऊंगा, पहले अपन पुराना वाला रिकैप कर लेते हैं। ये जीएसटी का बेसिक इंट्रोडक्शन वाला चैप्टर था, जिसके अंदर इस बार कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके वाला जो पार्ट था ना वो हटा दिया, अगर आप नया मॉडल देखेंगे तो, ठीक है। तो हमने भी अपने बुक से हटा दिया है उसको, फिर भी मैं आपको बता दूंगा। चलो, हिस्ट्री पढ़ी होगी कल आपने, अच्छा लगा होगा आपको। चलिए, तो कल इसमें बेसिकली इस चैप्टर में ध्यान रखने वाली बात कौन सी है कि जीएसटी कौन से अमेंडमेंट के थ्रू आया, तो 101 अमेंडमेंट के थ्रू आया जीएसटी। फ्रांस पहला कंट्री था जिसने ये क्रेडिट सिस्टम अडॉप्ट किया था, दैट इज 1954 के अंदर, ठीक है। जीएसटी पूरे इंडिया में एप्लीकेबल है और जम्मू एंड कश्मीर में भी एप्लीकेबल है। उसकी भी कहानी अपन ने देख ली कि आठ आठ जुलाई को जम्मू एंड कश्मीर में जीएसटी आया। जीएसटी क्यों आया? क्योंकि पुराने सिस्टम में बहुत डेफिशिएंसीज थी, जैसे वैट और सीएसटी के बीच में सही से कोलेब्रेशन नहीं था, ठीक है, क्योंकि डबल टैक्सेशन हो रहा था ना, मैंने आपको एग्जांपल्स लेके बताए थे। सैन वैट और वैट, तो अलग अलग टैक्सेस के साथ वैट का क्या था, टाई अप नहीं बैठ पा रहा था, इस कारण से क्या हुआ, डबल टैक्सेशन हो रहा था, तो पुराना टैक्स बढ़िया नहीं था। कुछ हद तक वैट ने कैस्केडिंग इफेक्ट रोका, बट पूरा नहीं रोक पाया, ठीक है। जीएसटी क्या है, डुअल जीएसटी मॉडल है, आपको भी पता है। इंडिया क्या है, एक फेडरल स्टेट है, इस कारण से हमारा जो जीएसटी है वो डुअल जीएसटी मॉडल है, ठीक है। डुअल जीएसटी मतलब सेंटर का भी उतना ही इंटरफेरेंस रहेगा जितना कि स्टेट का इंटरफेरेंस है, वो भी अपन ने देख लिया था। फिर अपन ने देख देखा था कि भाई 28 स्टेट्स तो हैं ही, प्लस 3 ऐसी यूनियन टेरिटरी यूनियन टेरिटरीज हैं जिनको हम क्या मानेंगे, स्टेट ही मानेंगे, दिल्ली, पौंडीचेरी एंड जम्मू एंड कश्मीर। यहाँ पे सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी लगेगा। और इंटर स्टेट सप्लाई में क्या देखा था अपन ने कि अगर दो स्टेट्स के बीच में अगर आप सप्लाई करते हो, दो स्टेट्स के बीच में यूनियन टेरिटरीज में, तो आईजीएसटी लगेगा। आईजीएसटी क्यों लगेगा, वो भी कल अपन ने एग्जांपल लिया था, कौन सा, राखी वाला, कि भाई राखी क्या बोल रही है कि मैं दूसरे स्टेट की गवर्नमेंट को जाके टैक्स कैसे जमा कराऊं, तो मोदी जी ने कहा कि भाई सारा का सारा टैक्स मेरे को दे दो, मैं जाके उस रिस्पेक्टिव स्टेट में टैक्स जमा करा दूंगा, वो भी अपन ने देखा था। और फिर बाकी पांच ऐसी यूनियन टेरिटरीज हैं, यहाँ पे स्टेट की कोई लेजिस्लेचर है ही नहीं, ठीक है, तो सेंटर का आना जरूरी था। अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, लद्दाख, दादरा नागर हवेली, दमन एंड दीव एंड चंडीगढ़, यहाँ पे सीजीएसटी प्लस यूटीजीएसटी लगता है। Order of utilization of credit एक अच्छा टॉपिक है, ये आईटीसी के अंदर हम इसको बहुत अच्छे से समझेंगे, क्योंकि अभी इसको समझने बैठोगे ना तो आपको लगेगा कि यार आधा अधूरा ही समझ में आ रहा है तो अभी वहां पे क्यों जाना है, लेकिन मॉड्यूल में शुरू में ही डाल रखा है तो हमने भी डाला है इसको, ठीक है। फिर अपन ने देखा कि कौन कौन से टैक्सेस जीएसटी में मर्ज हो गए, तो सेंटर के भी और स्टेट के बहुत सारे टैक्सेस मर्ज हो गए, वन नेशन वन टैक्स बनाने का प्लान था गवर्नमेंट का, ठीक है। और फिर गवर्नमेंट ने क्या किया, जीएसटी के अंदर 35 एक्ट्स बनाए, 31 तो स्टेट के, फिर यूटीजी 31 तो स्टेट्स के हो गए, ठीक है। यूटीजीएसटी का कोई अलग से होता नहीं है, तो अपन ने ऐसा कुछ पूरा देखा कि भाई जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस करके भी एक्ट बनाया। जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस क्यों बनाया, क्योंकि जो स्टेट जिनको लॉस होने वाला था जीएसटी से, या जिनको लग रहा था ना गवर्नमेंट को कि उनका पुराना परफॉर्मेंस बेटर था, अलग अलग क्राइटेरिया थे, तो उनको गवर्नमेंट क्या करती थी, कॉम्पनसेट करती थी। और जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस आज भी लगता है, जैसे आप बड़ी बड़ी गाड़ियों वगैरह लग्जरी आइटम्स लेने जाओगे तो उन पे लगता है। फिर मैंने आपको बताया था कि स्टेट के कौन कौन से टैक्सेस हैं जो जीएसटी में मर्ज हो गए हैं, उनमें से क्या क्या इंपॉर्टेंट है, तो entertainment tax, entry tax, luxury tax, tax on advertisement, ये चारों आपसे पूछ सकते हैं। एक पॉइंट आता है टैक्स ऑन लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग, जैसे लॉटरी में पैसा लगाना, सट्टेबाजी में पैसा लगाना, बैटिंग में पैसा लगाना, ये पहले इसको लीगलाइज कर रखा है, ठीक है, लीगलाइज कर रखा है। जैसे आपने देखा होगा ना घोड़ों की रेस होती है तो वो भी लीगलाइज ही है। तो लॉटरी में पैसा लगाना, बैटिंग में पैसा लगाना, गैम्बलिंग में, कसिनो वगैरह, ये सब लीगलाइज है। ऐसे बिना लीगल तो होंगे तो खोल खोलने की परमिशन ही नहीं मिलेगी। अब गवर्नमेंट ने इनमें बहुत हायर टैक्सेस लगाए। अब गवर्नमेंट ने क्या बोला कि टैक्स ऑन लॉटरी, बैटिंग और जो गैम्बलिंग है ना, उस पर स्टेट गवर्नमेंट टैक्स लेगी। सवाल ये आता है कि ये भी जीएसटी में मर्ज हो गया, वो अपन सप्लाई चैप्टर में देखेंगे कि टैक्स ऑन लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग जीएसटी में कैसे मर्ज हुआ। बेसिकली इनको अपन एक्शनेबल क्लेम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Actionable claim. अब एक्शनेबल क्लेम का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा आगे सप्लाई चैप्टर के अंदर। फिर अपन ने क्या देखा, GST taxes on goods and services. तो ये कल अपन ने देखा कि अल्कोहलिक लिकर क्या है, जीएसटी से बाहर है और उस पर एट प्रेजेंट क्या लगती है, स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगती है। Petrol, diesel, petroleum crude, ATF and natural gas, ये जो पांच प्रोडक्ट है ना, इनके केस में क्या हो गया कि जीएसटी के अंदर तो है ये, बट जीएसटी कभी फ्यूचर डेट से लगेगा जब जीएसटी काउंसिल बताएगा। एट प्रेजेंट कोई जीएसटी नहीं लगेगा, ठीक है, और जीएसटी काउंसिल ने आज तक तो बताया नहीं है।
अभी तक अभी क्या लग रहा है इन पे, अभी इन पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लग रही है और स्टेट के वैट लग रहे हैं, ठीक है। इस पे अभी क्या लग रहा है वो छोड़ो, इस पे आप टोबैको के केस में ध्यान रखो कि अभी क्या लग रहा है। टोबैको के केस में जीएसटी भी लग रहा है और सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी लग रही है, और opium, Indian hemp and other narcotic drugs के केस में जीएसटी भी लग रहा है और स्टेट एक्साइज ड्यूटी। तो टोबैको के केस में GST plus central excise duty, opium, Indian hemp and other narcotic drugs, ये सब क्या है, नशे वाले प्रोडक्ट्स हैं। तो यहाँ पे क्या लग रहा है, जीएसटी और स्टेट एक्साइज ड्यूटी लग रहा है, ठीक है। बेनिफिट्स ऑफ जीएसटी क्या क्या है, वैसे ऐसा सवाल आपके CA Final लेवल पे पूछना नहीं चाहिए कि बेनिफिट्स ऑफ जीएसटी क्या क्या है, बट फिर भी अगर कोई पूछ ले तो पेपर बनाने वाले पे आप शक कर लेना थोड़ा सा कि भैया पेपर बनाने वाला सही नहीं है आपकी बाहर का। अब पूछ लिया तो लिख के आना पड़ेगा, तो बस ये पॉइंट पॉइंट देख लेना जो दिमाग में आए। Ease of doing business, business करना आसान हो गया, ठीक है। जो भी अच्छी अच्छी बातें हो ना, mitigation of ill effect of cascading, cascading effect खत्म हो गया। Benefit small trader, small trader को बेनिफिट हुआ, अब एक्चुअल में हुआ है नहीं हुआ वो पता नहीं, ठीक है। एनहांस इन्वेस्टमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट, बोले रोजगार बढ़ गया, अब इसका कोई क्लियर डेटा नहीं है क्या बढ़ा क्या नहीं बढ़ा, बस लिख दिया। Boost to make in India initiative, creation of unified national market, तो ये आपको लिख देना यार कुछ भी, है ना। कैस्केडिंग इफेक्ट का तुम लिख ही दोगे और मेक इन इंडिया तुम लिख ही दोगे, लिख देना एम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, है ना, और स्मॉल ट्रेडर को बेनिफिट हुआ, बस और क्या है। एक नया टॉपिक डाल दिया आपकी बार, जीएसटी कॉमन पोर्टल, कोई काम का नहीं है, मतलब आगे हम यही सब देखने वाले हैं जो अभी शुरू में डाल दिया। जैसे इन्होंने बोला जीएसटी एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, कल ही बताया था आपको। अब इसका पूरा प्लेस ऑफ सप्लाई के अंदर डिटेल में चर्चा है, पूरा चैप्टर ही बना रखा है इस पे। तो फिर बोला कि जीएसटी की साइट क्या होती है, W W W dot G S T dot G O V dot in, ठीक है। तो एक साइट है जो गवर्नमेंट ही चलाती है इसको, बस ये इतना बता रखा है आपको, ठीक है। जीएसटी पोर्टल आप इंटरनेट के थ्रू जाके एक्सेस कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है उसको, टैक्स पेयर कर सकते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट कर सकते हैं, एडवोकेट भी कर सकते हैं, ठीक है। फंक्शंस ऑफ जीएसटीएन, आप बहुत, आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने प्रैक्टिकली कभी जीएसटी में कोई काम नहीं किया होगा, कोई घबराने की जरूरत ही नहीं है। मैं आपको बताऊं, और जो ऐसे कितने सारे लोग होंगे जो सोच रहे होंगे कि भैया हमको तो प्रैक्टिकली जीएसटी आता है तो हम तो फोड़ देंगे, तो भी आप अपने आप में उड़ो मत, क्योंकि जिसको प्रैक्टिकली आता है या जिसको नहीं आता, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों बराबर हैं। ऐसे बहुत लोग मैंने देखे हैं जो कहते हैं कि भैया सर हमने तो जीएसटी में तीन साल की प्रैक्टिस करी है तो हमको कोई दिक्कत नहीं है ना, हम कर लेंगे। ऐसे लोगों के पचास पचास चालीस चालीस नंबर आते हैं, और जो ले मैन लोग होते हैं ना उनके seventy five eighty eighty five number आते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल की दुनिया और एग्जाम की दुनिया बिल्कुल ही अलग है। ये चीज़ आपको आज के दिन समझ में नहीं आ रही, लेकिन आप दस दिन बाद जब देखोगे ना तो आपको लगेगा कि भाई ही is saying right. Practicality बिल्कुल अलग है, एग्जाम की दुनिया बिल्कुल अलग है। तो आपको उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए कि आपने प्रैक्टिकल काम किया है या नहीं किया। किया है अच्छी बात है, पर इसको ज़रा सा भी ये मत सोचना कि भैया कुछ एग्जाम में आपकी वो हेल्प करेगा, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग बढ़ा सकता है बट एज सच नहीं है, ठीक है। और जिन्होंने नहीं किया उनको भी कोई चिंता की बात नहीं है।
आगे देखो कॉमन पोर्टल, ई वे बिल की अलग से वेबसाइट दे रखी है, अपन आगे रेस्पेक्टिव चैप्टर्स के अंदर देखेंगे, ठीक है। ई वे बिल की लिमिट, ई इनवॉइस की लिमिट क्या हो गई, पता नहीं क्यों दिया है, मतलब क्या करें, मतलब इंस्टीट्यूट का है ना माइंडसेट समझ नहीं आता। अब ई इनवॉइस की लिमिट पांच करोड़ रुपए हो गई तो पहले चैप्टर में क्यों दे रहे हो भैया, बच्चे को क्या पता ई इनवॉइस क्या होता है, इनवॉइस क्या होता है। अब ठीक है, ठीक है, तो ये सब आपको रेस्पेक्टिव चैप्टर्स के अंदर मिल जाएगा। कॉम्पनसेशन सेस जो कि पहले 30 जून 2022 तक था, पांच साल तक के लिए था, अब उसको बढ़ा के 31 मार्च 2026 कर दिया, ठीक है। कितना कर दिया, 31 मार्च 2026 कर दिया अब इसको कॉम्पनसेशन सेस को बढ़ा के। चलिए जी, अब इसके क्वेश्चन बैंक में एक बार आ जाते हैं। क्वेश्चन बैंक जो फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन बैंक था, ये पुराना वाला क्वेश्चन बैंक है, अभी नया मैं आपको आपके घर पहुंचेगा ही, मतलब ऐसे भी, और नया मैं अपडेट भी कर दूंगा आपको। देखिए अब देखो पुराने वाले क्वेश्चन बैंक में क्या था, देखो मैं आपको रियलिटी बताता हूँ। लास्ट अटेम्प्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके एक पार्ट था जो कि इसके अंदर था, जिसके अंदर आर्टिकल्स दे रखे थे, आर्टिकल 279 है, जीएसटी काउंसिल के बारे में दे रखा था। जीएसटी काउंसिल के अंदर कौन, अब आप सुन लेना, आप बोलोगे था ही नहीं तो क्यों बता रहे हो। देखो क्या है, इंस्टीट्यूट से आप भली भांति परिचित हैं, आप जानते हैं इंस्टीट्यूट को। वैसे तो ऐसी हरकत करनी नहीं चाहिए कि जो चीज सिलेबस से हट गई है, मतलब मॉड्यूल में नहीं दे रखा, ठीक है, वो पूछ ले एग्जाम में, बट फिर भी एक बेसिक आइडिया होना चाहिए। तो मैं ये चाहता हूं कि आपको एक बार आप सुन लोगे ना मेरी बात तो ठीक रहेगा। अब एक जीएसटी काउंसिल पहले क्या, जैसे आपको पता है जीएसटी काउंसिल क्या है, जैसे आप सीए इंस्टीट्यूट है अपना, तो आपको कोई भी तकलीफ होगी आप में, जैसे सपोज करो आपकी कॉपी गलत चेक हुई, आपके नंबर आने चाहिए थे 75, आपको दे दिए 53, ठीक है। आपको लग रहा है कि आपकी आर्टिकलशिप में आपको 2000 रुपये मिल रहे हैं, ये गलत हो रहा है आपके साथ, इतना इन्फ्लेशन है कि पेट्रोल का खर्च ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। आपको जो भी समस्याएं हैं, ठीक है, आपको लगता है कि तीन साल का टाइम पीरियड ज़्यादा है आर्टिकलशिप में, वेस्ट हो रहा है टाइम, आपकी जो भी समस्या है, मतलब आप समझ पा रहे हो, है ना, तो वो जितने भी आपकी समस्या है ना कि भाई जितनी मेहनत कर रहे हैं उस हिसाब से पैकेज नहीं लग रहा है, एक्स वाई जेड जो भी समस्या है, वो आप इंस्टीट्यूट को ही जाके तो बोलोगे। एक अपेक्स बॉडी बना दी गवर्नमेंट ने कि भैया कोई भी दिक्कत हो आप इंस्टीट्यूट को जाके बोल दो। इसी तरीके से जीएसटी से रिलेटेड कोई भी डिसीजन लेना हो, कोई भी समस्या हो, कुछ भी हो, तो उसकी एक बॉडी बना दी जिसका नाम है जीएसटी काउंसिल। अब जीएसटी, अब पहले क्या था अपने कोर्स के अंदर जो डाल रखा था लास्ट अटेम्प्ट तक, उसमें बता रखा था कि जीएसटी काउंसिल के अंदर कौन कौन से लोग बैठे होते हैं। तो अब आप सुन लो मेरी बात, वो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो, होता था इस चैप्टर का, अब वो ही हटा दिया इन्होंने। तो एक बार आप सुन लो, इसलिए मैंने अभी आपको क्वेश्चन देखो कितनी बार एग्जाम में पूछा गया है। मई 23 एमटीपी तक में आया हुआ है ये क्वेश्चन, तो एक्सपेक्टेड था कि मई 23 एग्जाम, मई 23 नवंबर 23 एग्जाम में पूछेंगे, बट इन्होंने पूछा नहीं नवंबर 23 एग्जाम में। तो एक बार सुन लो, इनका कोई भरोसा नहीं, क्योंकि कॉपी पेस्ट पेपर बनाते हैं, कहीं से उठा उठू के बना देते हैं, अब इनको पता चला याद ही नहीं रहा हो, तो एक बार देख लो, है ना।
Who are the member of GST council, कौन कौन से मेंबर होते हैं? तो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर जो निर्मला सीतारमन जी हैं हमारी, वो चेयरपर्सन होती है। हर स्टेट का एक बंदा जाता है, हर स्टेट का एक नॉमिनेटेड मेंबर होता है। जैसे कि 31 स्टेट्स हैं तो उनका एक रेस्पेक्टिव बंदा जाएगा, चाहे तो फाइनेंस मिनिस्टर हो चाहे और भी कोई नॉमिनेटेड मेंबर हो, भाई अपने अपने स्टेट को रिप्रेजेंट करने तो जाएगा ना भाई। कल को कोई ऐसी बात हो जाए जो उसके स्टेट के अगेंस्ट हो, तो हाउ हाउ कौन करेगा? तो एक यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर है, एक minister of state in charge of revenue है हर स्टेट का, the minister in charge of finance और टैक्सेशन ऑफ ईच स्टेट। अच्छा, ए और सी बताया मैंने आपको, बी वाला बताना है। The union minister of state in charge of revenue, देखो अब सुनना, पहला क्या हो गया, union finance minister the chairperson Nirmala Sitharaman ji हो गई। थर्ड वाला क्या हो गया, हर स्टेट का एक एक मेंबर जाएगा। सेकंड वाला क्या है, the union minister, union minister मतलब सेंटर का ही मिनिस्टर है, the union minister of state in charge, लेकिन है मिनिस्टर सेंटर का, लेकिन ये स्टेट के मैटर्स देखता है। समझ रहे हो मेरी बात? है मिनिस्टर सेंटर का लेकिन स्टेट के मैटर देखता है ये। जैसे होता है ना वो कि घरों में शादियां होती है तो लड़की का भाई है लड़की वालों की तरफ से ही, लेकिन मैटर सारे लड़के वालों के देख रहा है, हाँ भैया इनका अरेंजमेंट प्रॉपर हुआ कि नहीं हुआ। तो कहने के लिए किसका, ये सेंटर का बंदा है, लेकिन ये क्या कर रहा है, स्टेट <coughs> इसको अलॉट कर दिया कि भाई आप स्टेट का मैटर देखो, स्टेट के बारे में देखो। तो एक हो गया यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, वो चेयरपर्सन हो गई। एक यूनियन मिनिस्टर ही है, वो स्टेट्स के बारे में, स्टेट का चार्ज है उसके पास, और हर स्टेट का अलग अलग मेंबर और होगा, मतलब ये सारे स्टेट्स की आवाज है। समझ पा रहे हो मेरी बात? चलिए, तो ये तो होगा इसके मेंबर। अगला सवाल आता है कि जीएसटी काउंसिल क्या क्या रिकमेंडेशन दे सकता है, जीएसटी काउंसिल क्या क्या काम कर सकता है। तो जीएसटी से रिलेटेड अब आपसे कोई पूछे कि आईसीआई क्या क्या काम कर सकता है, तो ये फिक्स काम थोड़ी है आईसीआई का। पेपर बनाना हुआ, सीए के लोगों में कोई चेंजेस करने हुए, कुछ भी कर सकता है, X Y Z, X Y Z कर सकता है आईसीआई, ठीक है। तो अब ये वाला क्वेश्चन मैं आपके नई क्वेश्चन बैंक में भी डालूंगा, क्योंकि क्या भरोसा नहीं है इनका, अपन तो अब एक्सपीरियंस हो चुका है ना अपन को तो। तो अब अब इन्होंने बोला जीएसटी काउंसिल क्या क्या कर सकता है, तो कुछ भी कर सकता है। जैसे भाई किस प्रोडक्ट पे कितनी जीएसटी की रेट होनी चाहिए वो जीएसटी काउंसिल बताएगा। कि, किस स्टेट में कितनी रजिस्ट्रेशन की थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए, ये थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है सर जी, ठीक है। एक बार क्लास में कौन कौन लाइव है एक बार हेलो बोलो, पता तो चले, प्रेजेंट तो लगाओ अपने कि कितने लोग आए। अभी क्या नींदों में झूल रहे होंगे आधे तो, बताओ एक बार चैट बॉक्स में। देख तो मेरे को बहुत सारे रहे। रेगुलरिटी रखना रोज लाइव, जितने अभी आ रहे हो ना तुम लोग, रोज आना रोज, अब छोड़ना नहीं, कल से ऐप पे होगी क्लास, आज दो ही डेमो थे है ना, तो रोज आना, बस ये प्रोसेस चलने दो, चार पांच दिन दर्द होगा फिर मजा आने लगेगा।
बहुत सारे लोग लाइव हैं, चलो बढ़िया। चलिए जी, अब सवाल ये आता है कि जीएसटी काउंसिल के रिकमेंडेशन क्या क्या हो सकते हैं, जीएसटी काउंसिल कर क्या क्या सकता है? कुछ भी कर सकता है जीएसटी काउंसिल। भाई मैंने आपको बताया है किस किस प्रोडक्ट पे क्या जीएसटी की रेट होगी वो जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। वॉइस इको हो रही है, ऐसा कैसे हो सकता है? Let me check. Hello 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 hello, मेरे को नहीं लगता वॉइस इको हो रही है। और कोई बताओ वॉइस इको हो रही है क्या? दूसरा पॉइंट था कि किस स्टेट में कितनी थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए, किस स्टेट में कितनी थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए वो कौन बताएगा? किस स्टेट में कितनी थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए वो जीएसटी काउंसिल बताएगा। अब थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होती है, जैसे मान के चलो हमारा कौन है, ये भावेश जैन है। अब भावेश जो है इसने आज नया बिजनेस शुरू करा, भावेश ने क्या किया, नया बिजनेस शुरू करा, तो क्या आज के दिन से ही इस पे जीएसटी लगना शुरू हो जाएगा क्या? भाई आज इसने दस रुपए की सेल करी, पचास रुपए की सेल करी, दस हजार रुपए की सेल करी, क्या आज के दिन से जीएसटी लगना शुरू हो जाएगा क्या? भावेश जैन ने नया नया बिजनेस शुरू करा है तो थोड़ा टाइम तो दो। तो एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है कि कितने तक जीएसटी का रजिस्ट्रेशन नहीं लेना, ठीक है, जो कितने तक जीएसटी का रजिस्ट्रेशन नहीं लेना, तो जनरली बीस लाख रुपए होती है कि ट्वेंटी लाख रुपीस तक अगर आपका टर्नओवर है तो आपको रजिस्ट्रेशन नहीं लेना। ऑल्दो कई केसेस में टेन भी होती है, कई केसेस में फोर्टी भी होती है, वो रजिस्ट्रेशन चैप्टर में देखेंगे, लेकिन आप ट्वेंटी लाख रुपीस का ध्यान रखिए। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई आज ही कोई बंदा नया बिजनेस शुरू कर देगा ना, तो ऐसा नहीं है कि जीएसटी लग जाएगा ही। तो गौर इन्होंने क्या बोला, जीएसटी काउंसिल बताएगा कि किस केस में लिमिट टेन लाख रखेंगे, किस केस में ट्वेंटी लाख रखेंगे, किस केस में फोर्टी लाख रुपीस रखेंगे, या किस केस में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन रखेंगे। ये सब कौन डिसाइड करेगा? ये सब जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बात? सपोज करो कहीं बाढ़ आ गई, सुनामी आ गई, और उन स्टेट्स को गवर्नमेंट को बेनिफिट देना है, भाई सुनामी आ गई तो चलो जीएसटी की रेट कम कर देते हैं, है ना, सूखा पड़ गया तो जीएसटी की रेट कम कर देते हैं, तो कौन बताएगा? ये सब जीएसटी काउंसिल बताएगा। तो ये सारे रिकमेंडेशन है जीएसटी काउंसिल के। अब इसको याद क्या करना, लिखा ना special rate in case of natural calamity disaster, है ना, पेट्रोल पे कब से जीएसटी लगेगा वो जीएसटी काउंसिल बताएगा, एनी अदर मैटर, कोई से भी मैटर वो भी जीएसटी काउंसिल बताएगा, एनी अदर में सब आ गए। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होगी वो जीएसटी काउंसिल बताएगा, कौन कौन से गुड्स एंड सर्विसेज एग्जेम्प्ट हैं वो जीएसटी काउंसिल बताएगा, सब जीएसटी काउंसिल बताएगा भाई साहब। तो जीएसटी काउंसिल के बारे में मैंने आपको बता दिया, ऑल दो हमारे बुक में नहीं दे रखा, नए मॉड्यूल के अंदर नहीं दे रखा, इसलिए हमने समरी बुक में भी नहीं डाला, बट एक क्वेश्चन क्वेश्चन बैंक में डाल देंगे क्योंकि इनका कुछ पता नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन हमने कल डिस्कस कर लिया था कि भाई इन चीजों पे जीएसटी नहीं, कैसे कैसे लगेगा कैसे कैसे नहीं, वो अपने देख लिया था। अब आर्टिकल टू सिक्स नाइन ए था लास्ट टाइम, अभी वो नहीं है, तब हटाओ इसको, छोड़ो।
कौन कौन से टैक्सेस जीएसटी में मर्ज हो गए। अब इसका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन नहीं आएगा, इसका क्वेश्चन एमसीक्यू वाला आएगा। तो मैंने आपको बता दिया कि सेंटर का तो आपको पता है सर्विस टैक्स, एक्साइज ड्यूटी वगैरह मर्ज हो गए, ठीक है। चैप्टर थोड़ा बोरिंग है लेकिन अब निकालो इसको, हो गया मतलब अब खत्म, ठीक है। चलो अब इतना ही काफी है इसमें, मोर देन सफिशिएंट है। अगले चैप्टर की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला चैप्टर आपका क्या बोलता है, सप्लाई के बारे में अगला चैप्टर, ठीक है। आपको मैंने नोट्स दे रखे हैं सप्लाई चैप्टर के, थोड़े से चेंजेस हैं और अब की बार की नई बुक मेरे सामने है। देखिए क्या हुआ, ये थोड़े से सर्कुलर्स ऐड हो गए हैं। अब देखोगे ना टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, ये सर्कुलर्स अब की बार थोड़े से ऐड हो गए हैं, जो कि मैं आपको क्लास में अपन अमेंडेड बैच है पूरा का पूरा, तो सारे के सारे अमेंडमेंट साथ में कवर करके चलेंगे, ठीक है। अब ये क्या है, आईसीआई ने, आईसीआई पता है अजीब है, मतलब मैं बुराई नहीं कर रहा, पर अब ये सप्लीमेंट्री जो है ना अमेंडमेंट की, ये इसी टाइम दे देनी चाहिए। अब सप्लीमेंट्री इनकी आती है एग्जाम से दो महीना पहले। अब हमने जो अमेंडमेंट लिए ना, हो सकता है आईसीआई उसमें से एक अमेंडमेंट कम उठाए, हम तो जीएसटी के साइड से सारे अमेंडमेंट उठा लिए, अब आईसीआई एक, एक अमेंडमेंट कम उठाए मान के चलो, चार अमेंडमेंट आए और आईसीआई ने तीन ही लिए मान के चलो, इसका मतलब वो तीन ही लेने थे। अब एक अमेंडमेंट तो ज्यादा पढ़ा दिया ना बच्चे को, और अब इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, तो वो हम आपको बता देंगे अगर इनकेस ऐसा कुछ हुआ। वैसे होना तो नहीं चाहिए, पर अगर ऐसा हुआ तो मैं आपको बता दूंगा। अब ये जो चैप्टर है देखो जी, असली जीएसटी यहाँ से शुरू हो रहा है। मान के चलिए कि एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाई आपकी यहाँ से शुरू हो रही है। अभी तक आप भले ही कैसे भी बैठे थे, आपने कुछ सीखा ही नहीं सीखा, कल आपने कहानियां सुनी थी, जम्मू एंड कश्मीर की कहानियां सुनी थी, और भी कुछ चीजें सुनी थी, ठीक है, समझ में आई तो ठीक, नहीं आई तो ठीक, पर अब यहाँ से एग्जाम ओरिएंटेड पार्ट आपका शुरू हो जाता है। अब से आप जो सुनोगे वहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। हाँ, फर्स्ट चैप्टर से भी बन सकता है, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी कम है, क्योंकि अब जिस हिसाब से इन्होंने सिलेबस कर दिया ना फर्स्ट चैप्टर का, तो और भी कम लगती है। लेकिन हाँ, अब ये है, अब आप ध्यान से सुनना, अब आप ध्यान से सुनना, सप्लाई चैप्टर। सवाल ये आता है कि भाई अब अपनी स्ट्रेटेजी क्या होगी, चैप्टर साथ के साथ पढ़ते जाएंगे, टॉपिक साथ के साथ करते जाएंगे, और टॉपिक के साथ साथ बगल में इसका क्वेश्चन बैंक करते जाएंगे। टॉपिक क्वेश्चन, टॉपिक क्वेश्चन, जब सारे क्वेश्चन आप कर लोगे ना, देखो क्वेश्चन बैंक में तो लास्ट टाइम का क्वेश्चन बैंक है, ऐसे टर्म कभी आएगा। अब जैसे इसमें हमने हर के आगे सोर्स लिख दिया, जिसके आगे सोर्स नहीं लिखा हुआ इसका मतलब वो मॉडल का क्वेश्चन है, ठीक है, और हर क्वेश्चन के आगे सोर्स लिखा हुआ है, ठीक है। और हमने चैप्टर्स को टॉपिक वाइज भी डिवाइड कर दिया। जैसे आप देखोगे ना, ये जैसे सपोज करो हर हर चैप्टर को हमने टॉपिक वाइज डिवाइड करा है। टॉपिक वाइज कैसे, कंपोजिट मिक्स सप्लाई के क्वेश्चन एक तरफ कर दिए और सेक्शन इस इस सेक्शन के क्वेश्चन एक तरफ कर दिए। ये आइडिया भी कॉपी हो जाएगा, मतलब I am very sure कि थोड़े दिनों में ये आइडिया भी कॉपी हो जाएगा कि टॉपिक वाइज सेग्रीगेट करने वाला। बट ठीक है, अच्छी बात है, कोई और कॉपी करके भी अच्छा ही हेल्दी कॉम्पिटिशन है। तो अब ध्यान से सुनना मेरी बात, सप्लाई चैप्टर पे आते हैं। हर चैप्टर का नाम का क्या रेलिवेंस है, सप्लाई अंडर जीएसटी क्यों पढ़ रहे हैं सप्लाई को?
पढ़ने की क्या नीड है सप्लाई चैप्टर को, तो सुनना मेरी बात ध्यान से। देखो जीएसटी से पहले वैट था, सेंट्रल सेल्स टैक्स था, और उससे पहले खाली सेल्स टैक्स चलता था। वो सेल्स पे लगता था, सेल होगी तो वैट लगता था, सेलिंग स्टेट को मिल जाता था, है ना। सेंट्रल सेल्स टैक्स भी सेल्स पे लगता था। जीएसटी सेल्स पे नहीं लगता, जीएसटी सप्लाई पे लगता है। अब सप्लाई क्या है वो ये चैप्टर बताएगा, जीएसटी लगेगा कि नहीं लगेगा वो ये चैप्टर बताएगा। तो सप्लाई चैप्टर का रेलेवेंस क्या है कि जीएसटी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए, क्योंकि अगर सप्लाई होगा तो जीएसटी लगेगा और सप्लाई नहीं होगा तो जीएसटी नहीं लगेगा। तो अब इस चैप्टर के अंदर कुछ बातें बता रखी हैं, कुछ कंडीशंस दे रखी हैं, वो कंडीशंस अगर आपने फुलफिल कर दी तो सप्लाई माना जाएगा, अदरवाइज नहीं माना जाएगा। सारी कंडीशंस बड़ी लॉजिकल हैं, आपको इजीली समझ में आएंगी, मजा आएगा आपको, ठीक है। अब सप्लाई शुरू करने से पहले हमको गुड्स एंड सर्विसेज के डेफिनेशन तो पता हो कि भाई एक्ट का नाम ही क्या है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है। तो गुड्स का मतलब क्या होता है और सर्विस का मतलब क्या होता है। अब ये गुड्स की डेफिनेशन और सर्विस की डेफिनेशन याद नहीं करनी, देखो मैं पढ़ाते पढ़ाते आपको भी बता दूंगा भाई इसको, इसको तो देखना रहेगा, है ना, इसको याद नहीं करना, बस समझना है, इसको पढ़ना है। तो ये सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है या नहीं, वो मैं आपको सारी चीजें बताता चलूंगा, ठीक है। भाई आपने मे-, मेरे, आपने सब्जेक्ट मेरे को दे दिया तो अभी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस टॉपिक के सारे क्वेश्चंस, ठीक है, सेल्फ स्टडी में और कोई पढ़ा रहा है उसमें, यही तो फर्क है। अब गुड्स का मतलब क्या है, सुनना मेरी बात ध्यान से। Every kind of movable property other than money and securities, कोई भी मूवेबल चीज हो, कोई भी मूवेबल चीज हो, every kind of movable property other than money and securities, but money and securities को छोड़ के। सर मनी एंड सिक्योरिटीज को क्यों छोड़ा? चलिए जैसे मान के चलते हैं अपनी क्लास में कौन है, अपनी क्लास में कोई लड़का, कोई भी लड़का आ जाओ भैया, जैसे देवेश शर्मा दे रखा है, ठीक है जी। अब देवेश मेरे को बोलता है, देवेश मान के चलो मेरा अच्छा फ्रेंड है, है ना। अब देवेश मेरे को बोलता है कि भाई तीन हजार रुपये दे दे। मैंने कहा क्यों चाहिए? इसने कहा कि भाई डेट पे जाना है, तीन हजार रुपये दे दे। मैंने इसको निकाल के छः हजार रुपये दिए। मैंने कहा छः हजार कर ले और मजे कर। कहा जिनके खुद के सपने पूरे नहीं होते वो दूसरों के तो कर ही देते हैं। ऐसी इमोशनल सी लाइन चिपका के मैंने इसको छः हज़ार रुपये दिए। अब मैंने देवेश को छः हज़ार रुपये दिए, ठीक है। मैंने जो देवेश को सिक्स थाउजेंड रुपीज़ दिया, आपको क्या लगता है? देखो आप बिल्कुल न्यूट्रल हो, आज की डेट में आपको कुछ पता नहीं है, ठीक है, आज की डेट में आपको कुछ भी नहीं पता, तो आप तो अपने हिसाब से बताना कि क्या होना चाहिए इस पे। तो मैंने जो देवेश को छः हज़ार रुपये दिए उस पर जीएसटी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? मेरा दोस्त है देवेश, मैंने दे दिए। What do you think?
बताओ। भाई आपके पापा आपको पैसा देते हैं, ठीक है, कि ये ले हजार रुपये किताब खरीद लेना, है ना, क्या उस पर जीएसटी लगना, किताब पे जीएसटी लगेगा नहीं लगेगा वो अलग बात है। देवेश ने छह हजार रुपये का क्या किया उस पर जीएसटी लगेगा कि नहीं लगेगा वो अलग बात है, पर हमने जो पैसे दिए उसको छह हजार रुपये, उस पर जीएसटी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? आंसर इज नो, नहीं लगना चाहिए। भाई ऐसे तो हम किसी को पैसा दे रहे हैं तो उस पर थोड़ी जीएसटी लगा देंगे। मनी और सिक्योरिटीज पे कोई जीएसटी नहीं लगता। मनी का और एग्जांपल लेते हैं, सिक्योरिटीज पे भी, भी आएंगे, ठीक है। एक हर बार ही मैं एग्जांपल देता हूँ, ये वापस ये देता हूँ। मान के चलते हैं कि जैसे अपना कौन है, अपना कौन है, शुभम है भैया, शुभम कामले, ठीक है। अब शुभम कामले बहुत ही नेक और शरीफ लड़का है, ठीक है। देवेश शर्मा का अब मैसेज आया सर जीएसटी नहीं लगना चाहिए, छह हजार रुपये में खो गया था। अब शुभम कामले बहुत ही नेक और शरीफ लड़का है। शुभम कामले सीए बना, आज तक एकदम ही पढ़ाई में डेडिकेटेड रह के सीए बना, है ना। इसको था कि एक दिन कामयाब होंगे, सीए बनेंगे, पर अब क्या है, सीए बनते बनते उम्र हो गई छब्बीस साल कामले साहब की। और अब कामले साहब को घर वाले कह रहे हैं कि भाई कोई लड़की हो तो शादी कर लेना। अब कामले सोच रहा है, शुभम सोच रहा है कि आज तक मैं किताबों में उलझा रहा, कोई लड़की से मैं मिलता भी था तो तुम लोग भगा देते थे, अब तुम कह रहे हो कि कोई लड़की हो तो शादी कर लेना, आएगी कहाँ से, ठीक है। तो कामले ने ऑफिस ज्वाइन किया शुभम ने हमारे, है ना जी। अब ऑफिस के अंदर इसको एक लड़की बढ़िया लगी, ठीक है। अब शुभम मेरा दोस्त था, वो मेरे को बोलता भाई मैं इसकी नज़र से समझ गया और रोज देखता था इसको ये, ठीक है। एक दिन क्या करा, वो जा रही थी, शुभम ऐसे देखता हुआ जा रहा था, मैंने धक्का दे दिया, ठीक है। शुभम सीधा उसके सामने जाके ऐसे भिड़ता हुआ, ठीक है। तो वो बोलती है हाँ जी बताइए। शुभम के तो ऐसे ऐसे हिल रहा, इसके जेब में एक दो हज़ार रुपये का नोट था, है ना। इसने दो हज़ार रुपये का नोट निकाला, बोला मैडम छुट्टे चाहिए थे। और मैडम ने क्या किया, इसको पाँच सौ पाँच सौ के चार नोट दे दिए भैया। शुभम ने दो हज़ार रुपये दिए और बदले में पाँच सौ पाँच सौ के चार नोट मिले। क्या इस पे जीएसटी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए, बताओ आप। कई बात का जीएसटी भैया, दो हज़ार रुपये दिए, दो हज़ार रुपये वापस आ गए, कोई जीएसटी नहीं, किस बात का, किस बात का जीएसटी, ठीक है। शुभम मेरे पास आया, बोला भाई थैंक यू. मैंने कहा तू फालतू शर्मा रहा था।
फिर शुभम को लगा ये ट्रिक तो काम कर रही है। अगले दिन वापस अब शुभम के अंदर थोड़ी हिम्मत आई, शुभम अगले दिन खुद दो हजार का नोट लेके पहुंच गया मैडम के पास, ठीक है, और मैडम ने वापस से पाँच सौ पाँच सौ के चार नोट दे दिए। क्या वापस जीएसटी लगना चाहिए? Answer is no. Shubham को लगा कि इसी ट्रिक से मैडम के साथ कन्वर्सेशन होगा, ये नहीं कुछ दूसरा आइडिया निकाले हैं, कुछ लेफ्ट में मिल जाए कुछ कर ले, पर नहीं, दो हजार रुपये में सुई अटकी हुई, तो ट्रेनिंग ही नहीं मिली, ठीक है। अगले दिन वापस पहुंचा दो हजार रुपये लेके, उसको लगा क्या अजीब क्रीप आदमी है, है ना। उसने बोला क्रीप, शुभम को समझ नहीं आया क्या बोल रही है। उसने कहा कि I don't have change. Shubham ने कहा प्लीज। उसने कहा कि ठीक है, I will give you fifteen hundred rupees, मेरे पास पंद्रह सौ ही है। शुभम ने कहा चलेगा चलेगा, money no problem, money no problem. मतलब उसने five hundred rupees conversion charges ले लिए, अपने छुट्टे करने के, अपनी सर्विस देने के कन्वर्जन चार्जेस ले लिए। तो अब क्या इस पाँच सौ रुपये पे जीएसटी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? आप बताइए, क्या लगता है आप? इस पे लगना चाहिए, इस पे लगना चाहिए, ठीक है। देखो कोई कोई बच्चा जो ऐसा लगता हो ना कि सर जी मेरा एग्जाम्पल नहीं लो, सर जी नहीं, वो भी क्लास देखती है कभी कभी, आपकी बेइज्जती हो जाएगी, तो बता देना। देखो पहले ही, अगर तुमने मेरे को लिबर्टी दे दी तो आगे की क्लासेस में भी तुम्हारे एग्जाम्पल होंगे, मजा आएगा। देखो एग्जाम्पल से क्या होता है, तुम एग्जाम में बैठोगे तो तुम्हें तुम्हारे एग्जाम्पल्स याद होंगे, तो इससे अच्छी बढ़िया क्या चीज होगी कि तुम वो कॉन्सेप्ट कभी भूल ही नहीं सकते, ठीक है। चलिए जी, तो इस केस में जीएसटी लगना चाहिए। तो बात क्या हुई कि मनी पे जीएसटी नहीं लगता, लेकिन मनी का अगर कोई कन्वर्जन हो रहा है, मनी से अगर कोई एक्टिविटी हो रही है, जैसे जैसे मान के चलो एक करेंसी से दूसरे करेंसी में पैसा कन्वर्ट करवाया, तो जो कन्वर्जन चार्जेस लगे उस पर जीएसटी लग सकता है। लेकिन ये गुड्स, ये सर्विस के अंदर देखेंगे हम, कन्वर्जन ऑफ मनी, मनी और सिक्योरिटीज पे जीएसटी नहीं लगता, पर सर्विस के अंदर आप देखोगे, सर्विस की जो डेफिनेशन है उसमें लिखा है कि अगर आप मनी से मनी का यूज करते हैं, कन्वर्जन वगैरह की सर्विस देते हैं, तो उस पर जीएसटी लग जाता है। जैसे आपने क्या किया, बैंक से डीडी बनवाया, डीडी लेस सपोज फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का डीडी बनवाना था और आपने बैंक को फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज पे करे, पांच सौ रुपए डीडी मेकिंग चार्जेस लग गए, तो इस पे जीएसटी लग जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। मेरे ख्याल से आपको इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर हो गई होगी आपको, ठीक है। अगला पॉइंट आता है सिक्योरिटीज। सिक्योरिटीज, आपने शेयर मार्केट में पैसे लगाए, आपने सेविंग करी और दस लाख रुपए जीएसटी लगा दिया, दस लाख रुपए सॉरी दस लाख रुपए आपने शेयर मार्केट में लगा दिया, टाटा के शेयर खरीद लिए, सुजलॉन खरीद लिया किसी ने, है ना, किसी ने यस बैंक की खरीद लिया, है ना, ये सब आपने खरीद लिए, दस लाख रुपए के शेयर खरीद लिए।
क्या शेयर खरीदने पे जीएसटी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? भाई साहब कैसी बात कर रहे हो, आपका हार्ड अर्न्ड मनी है जिसपे आप ऑलरेडी इनकम टैक्स या कुछ भी दे के आए होंगे। सपोज करो आप बिजनेस करते हो तो जीएसटी भर के आए होंगे और आप उसको शेयर मार्केट में लगा रहे हो। पैसा लगाना और शेयर बेचना, तो उस पर जीएसटी कैसे लगा दें? ऐसे सपोज करो मैंने दस लाख रुपए का शेयर खरीदा और उसको ग्यारह लाख रुपए में बेचा, तो ग्यारह लाख पे कोई जीएसटी थोड़ी लगा देगी गवर्नमेंट, अठारह परसेंट बारह परसेंट। भाई कैसी बातें कर रहे हो आप, इस पर थोड़ी जीएसटी लगाएंगे, इस पर थोड़ी जीएसटी लगाएंगे, नहीं लगेगा इस पर जीएसटी। गवर्नमेंट तो प्रमोट, गवर्नमेंट तो चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें, तभी तो नेशन बढ़ेगा आगे। ऐसी थोड़ी थ्री ट्रिलियन की हमारी इकोनॉमी हो गई है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें। इनफैक्ट आप देखो इनकम टैक्स के अंदर भी गवर्नमेंट ने पहले तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे कोई इनकम टैक्स नहीं था। क्यों नहीं था लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे इनकम टैक्स? क्योंकि गवर्नमेंट चाहती थी कि लोग मार्केट में अपना पैसा रखें लॉन्ग टर्म के लिए, गवर्नमेंट यही तो चाहती थी, इसलिए तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे कोई टैक्स नहीं था। वो तो अरुण जेटली जी जाते जाते दस परसेंट लगा गए, ठीक है, दस परसेंट ही लगाया, तीस परसेंट नहीं लगाया, फिक्स रेट रख दी। क्यों करा ऐसा? क्योंकि गवर्नमेंट प्रमोट करना चाहती है कि आप मार्केट में पैसा लगाएं और आपके मेहनत की कमाई है। आप बैंक की जगह, बैंक की जगह बैंक में आप पैसा रखते हो, फिर पैसा निकालते हो तो उसको कोई जीएसटी थोड़ी लगता है, हमारा ही तो पैसा था जो हमने रख रखा था, ऐसे हमने बैंक की जगह मार्केट में रख दिया, तो लोग मार्केट में कभी पैसा ही नहीं लगाएंगे। पर हाँ, जैसे सपोज करो आपने क्या किया, टेन लाख रुपीज मार्केट में लगाए, ठीक है, अब आपने किसी प्लेटफॉर्म को यूज करा, जैसे जीरोधा एक प्लेटफॉर्म है, काइट जो इनकी ऐप है वो आपने यूज करा। अब उन्होंने एक बहुत ही नॉमिनल ब्रोकरेज लिया है, सपोज करो आपने ग्यारह लाख के शेयर बेचे तो उन्होंने क्या किया, सौ रुपए का ब्रोकरेज लगा दिया, है ना जी, सौ रुपए का ब्रोकरेज लगा दिया, तो उस पर टैक्स लग जाएगा, उस पर जीएसटी लग जाएगा, उस ब्रोकरेज वाले पार्ट पे जीएसटी लग जाएगा। तो हमने क्या बोला, ना मनी पे जीएसटी लगता है ना शेयर्स एंड सिक्योरिटीज पे। सिक्योरिटीज में शेयर्स भी आ गए, डेरिवेटिव्स भी आ गए, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट भी आ गए, ये सब सिक्योरिटीज का पार्ट होता है, तो इन पे कोई जीएसटी नहीं लगेगा। बट हाँ, मनी के कन्वर्जन पे जीएसटी लग जाएगा, सिक्योरिटीज के ब्रोकरेज पे जीएसटी लग जाएगा, वो सप्लाई ऑफ सर्विस के अंदर हम देखेंगे। यहां तक अगर क्लियर है तो मेरे को बता दो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्लियर होगा यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। तो गुड्स के अंदर हमने क्या देखा, every kind of movable property other than money and securities, कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी हो वो चलेगा, बट मनी एंड सिक्योरिटीज को हटा के, other than money and securities, every kind of movable property but includes, but includes actionable claim. अब ये एक्शनेबल क्लेम क्या है, अब आप समझना मेरी बात ध्यान से, एकदम फोकस इस तरफ रखो।
ग्रीन हाईलाइटेड बुक के अंदर अमेंडमेंट है क्या? बिल्कुल जी दर्शन जी, बिल्कुल अमेंडमेंट है। चलिए अब गुड्स की डेफिनेशन में क्या दे रखा है, मूवेबल प्रॉपर्टी तो होनी चाहिए, मनी एंड सिक्योरिटीज को हटा दो, बट इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम। अगर आप फर्स्ट चैप्टर को देखें, जो अपन ने फर्स्ट चैप्टर करा, फर्स्ट चैप्टर में हमने एक चीज देखी थी, हमने एक चीज क्या देखी थी कि कौन कौन से टैक्सेस जीएसटी में मर्ज हो गए हैं, जिसके अंदर से स्टेट का टैक्स ऑन लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग आपने पढ़ा। टैक्स ऑन लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, स्टेट का टैक्स। अब ये जो लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग था ना, इसको जीएसटी में लाए गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो गवर्नमेंट को लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पे टैक्स लगाना था जीएसटी के अंदर, ठीक है। लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पे टैक्स लगाना था गवर्नमेंट को जीएसटी के अंदर, गेटिंग इट, ठीक है जी। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, बिल्कुल ध्यान से सुनना, बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है जी। लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पहले स्टेट में टैक्सेबल था, अब गवर्नमेंट को उसको जीएसटी में लाना था। अब लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग एक्चुअल में क्या है, एक्शनेबल क्लेम है। एक्शनेबल क्लेम होता क्या है पहले ये समझना। इसमें लिखा हुआ है ना, इसमें लिखा हुआ है ना, goods includes actionable claim, goods includes actionable claim. अभी लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग एक्शनेबल क्लेम है। एक्शनेबल क्लेम मतलब आपका कोई भी ऐसा एक्शन, आपका कोई भी ऐसा एक्शन जिसके कारण आप फ्यूचर में कोई क्लेम कर सकते हो, आपका कोई भी ऐसा एक्शन जिसके कारण आप फ्यूचर में कोई भी क्लेम कर सकते हो। सर जी जैसे, जैसे मान के चलो, मतलब एक्शन तो आज ले लिया प्रेजेंट में, एक्शन तो आज ले लिया प्रेजेंट में, क्लेम मिलेगा या नहीं मिलेगा ये पता नहीं, डिपेंड करता है। जैसे सपोज करो आपने लॉटरी में पैसा लगाया, लॉटरी का टिकट खरीद लिया, अब लॉटरी लगेगी तो क्लेम मिल जाएगा, पैसा मिल जाएगा, नहीं लगेगी तो नहीं मिलेगा। आपने इंश्योरेंस परचेज कर लिया, क्या परचेज कर लिया, इंश्योरेंस परचेज कर लिया। अब इंश्योरेंस तो आज परचेज कर लिया, फायर इंश्योरेंस, अब आग लगेगी तो क्लेम मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो एक्शन तो आज हो गया प्रेजेंट डेट में, अब फ्यूचर में आप किसी भी बेनिफिट के लिए लायबल हो सकते हो अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए, तो उसको एक्शनेबल क्लेम बोलते हैं, ठीक है। अब इन्होंने क्या लिखा, goods includes actionable claim also. Goods की डेफिनेशन के अंदर लिख दिया कि एक्शनेबल क्लेम भी इसी के अंदर इंक्लूडेड है। अब एक्शनेबल क्लेम जो है वो सिर्फ और सिर्फ लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग ही नहीं होता। लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग तो एक्शनेबल क्लेम का पार्ट है।
एक्शनेबल क्लेम के अंदर और भी चीजें आती हैं, जैसे इंश्योरेंस आता है, ठीक है। एक्शनेबल क्लेम तो कुछ भी ऐसा हो सकता है कि भाई जो प्रेजेंट में एक्शन हो गया, फ्यूचर में आपको बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो डिपेंड करता है कंडीशन टू कंडीशन पे, सर्कमस्टेंसेस पे डिपेंड करता है, ठीक है, ठीक है जी। पर जीएसटी से पहले जो पुराना लॉ था उसमें तो सिर्फ और सिर्फ लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स था, जो कि जीएसटी में मर्ज हो गया। तो जीएसटी में भी तो लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगना चाहिए, क्योंकि जीएसटी है क्या, पुराने लॉ से उठाए गए, मर्जी तो करें आपने पुराने लॉस को। अब देखो लॉ मेकर ने क्या बोला कि जीएसटी के अंदर भी, जीएसटी के अंदर, जीएसटी के अंदर लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगेगा। तो हमने कहा कि जब लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगाना है तो आपने यहाँ पे एक्शनेबल क्लेम क्यों लिखा? आप ऐसे लिख देते कि goods means every kind of movable property other than money and securities but includes lottery, betting and gambling, growing crops and आगे की डेफिनेशन रख लेते। तो इन्होंने बोला कि देखो हम यहाँ पे वर्ड लिख रहे हैं एक्शनेबल क्लेम, समझ रहे हो मेरी बात, पर आगे जाके एक नेगेटिव लिस्ट आएगी। नेगेटिव लिस्ट हर लॉ में होती थी, जैसे सर्विस टैक्स में भी नेगेटिव लिस्ट होती थी। नेगेटिव लिस्ट का मतलब यह है कि ये जो आइटम नेगेटिव लिस्ट में दे रखे हैं ये ना तो गुड्स है ना सर्विस है, मतलब जीएसटी से बाहर है। ये जो आइटम नेगेटिव लिस्ट में दे रखे हैं ना ये जीएसटी से बाहर है, ऐसा बोल रखा है। तो इन्होंने क्या बोला कि हमने गुड्स की डेफिनेशन में तो एक्शनेबल क्लेम वर्ड इंक्लूड कर लिया, बट नेगेटिव लिस्ट में जाके, जो कि आपको नीचे दे रखी है, देखो नेगेटिव लिस्ट में जाके, ये रही नेगेटिव लिस्ट, अभी हम पढ़ेंगे अपन नेगेटिव लिस्ट। नेगेटिव लिस्ट क्या बोलती है, एक्टिविटीज और transaction which shall be treated neither supply of goods not services, ठीक है, इसको शेड्यूल थ्री बोलते हैं नेगेटिव लिस्ट। इसमें इन्होंने दे रखा है, अगर आप नेगेटिव लिस्ट में देखेंगे ना six point, actionable claim other than lottery, betting and gambling. इसका मतलब है कि एक्शनेबल क्लेम जो है ना वो नेगेटिव लिस्ट में डाल दिए, मतलब उस पर ना तो गुड्स है ना सर्विस है वो, लेकिन लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग को छोड़ दिया। इसका मतलब लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे टैक्स लगेगा। इन्होंने क्या बोला कि एक्शनेबल क्लेम क्या हो गए, नेगेटिव लिस्ट में डाल दिए, लेकिन लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग को छोड़ के। अब आप समझना लॉ मेकर का क्या थॉट प्रोसेस था। अब से अपन यही मान के पढ़ रहे हैं कि अपन ही लॉ बनाने वाले हैं, अपन ही मान के चलो हम जीएसटी पढ़ नहीं रहे, हम जीएसटी का लॉ बना रहे हैं, ठीक है, ये सोच के अपन पढ़ते हैं। तो लॉ मेकर ने क्या बोला कि भाई देखो, अगर हम गुड्स की डेफिनेशन में ऐसे लिखते, कैसे लिखते, goods includes, goods means every kind of movable property other than money and securities but includes lottery, betting and gambling. कल को मान के चलो कि एक आइटम और आ जाए, दो आइटम और आ जाए, तीन आइटम और आ जाए लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग के अलावा, तो क्या गुड्स की डेफिनेशन बदलेंगे क्या? भाई सब हमारा लॉ है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, और गुड्स की डेफिनेशन ही बार बार बदल रही है, गुड्स की डेफिनेशन ही बार बार अमेंड हो रही है, तो क्या ही इंप्रेशन जाएगा कि भाई गुड्स की डेफिनेशन ही बदल रही है। ठीक है, कल को दो आइटम और ऐड करने पड़ गए तो अभी तो लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पे टैक्स लगता है, फ्यूचर में सपोज करो दो आइटम और आ गए फिर तो क्या गुड्स की डेफिनेशन बदलेंगे? तो इन्होंने बोला कि इसको ब्रॉड करने के लिए एक बार के लिए तो हम यहाँ पे एक्शनेबल क्लेम लिख देते हैं, कल कोई मान लो एक आइटम और आया तो जाके नेगेटिव लिस्ट में चेंज कर देंगे ना, फिर नेगेटिव लिस्ट में लिख देंगे कि भाई actionable claim are included in negative list except, जैसे अभी लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग लिखा हुआ है ना, वैसे एक्सेप्ट में दो पॉइंट और डाल देते फिर अपन, ठीक है, एक्सेप्ट में फिर दो पॉइंट और डाल देते। आर यू गेटिंग इट? अभी आपको समझ में आया कि भाई एक्शनेबल क्लेम पूरा क्यों लिखा है इन्होंने, जबकि टैक्स लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पे लग रहा है, सारे एक्शनेबल क्लेम पे नहीं लग रहा, लेकिन गुड्स के अंदर पूरा एक्शनेबल क्लेम लिख दिया। लॉजिक समझ में आया कि ऐसा क्यों किया? एक बार मेरे को बताओ। थोड़ा इन डेप्थ चले गए पर पता होना चाहिए, पता होना चाहिए। ठीक है, तो अपन ने क्या देखा, goods means every kind of movable property other than money and securities but includes actionable claim, but includes actionable claim. Actionable claim क्यों लिखा? क्योंकि हमको लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पर टैक्स लगाना था, और आगे जाके नेगेटिव लिस्ट में लिख दिया कि सिर्फ और सिर्फ सारे के सारे एक्शनेबल क्लेम नेगेटिव लिस्ट के अंदर डाल दिए except lottery betting and gambling. कुल मिला के लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगाना था इनको। ठीक है, आगे पढ़ो। गुड्स इंक्लूड ग्रोइंग क्रॉप्स। अब देखो मैंने आपको क्या बोला, growing crops, grass and things attached to or forming part of the land which are agreed to be served before supply or under a contract of supply. इसका क्या मतलब है कि कोई ऐसा है जो एक बार बोलता हो कि सर फिर से रिपीट कर दो एक्शनेबल क्लेम, मैं कर दूंगा, बता दिया करो एक बार, ऐसे हेजिटेट मत हुआ करो, अपना ही नुकसान करवाओगे हेजिटेट होके। ठीक है, क्योंकि हो सकता है कई बार मेरे को लगे कि मैंने आपको समझाया और आपको समझ में आ गया, बट इन एक्चुअल में आपको आया ही नहीं हो, तो पूछ लिया करो, ऐसे बोल दिया करो कि सर एक बार और, तो मैं समझा दूंगा। ठीक है, अगर जेन्युइन केस लगेगा तो बिल्कुल समझा दूंगा। आप दस बार समझा के भी आप ग्यारहवीं बार पूछोगे तो मेरे को लगेगा क्लास का टाइम खराब हो रहा है। ठीक है, देखो पहले ग्रोइंग क्रॉप्स पे आते हैं, ग्रास एंड थिंग्स, फिर एक्शनेबल क्लेम मैं रिपीट करता हूं। Growing crops, grass and things attached to or forming part of the land which are agreed to be served before supply or under a contract of supply. Goods की डेफिनेशन याद नहीं करनी, सिर्फ समझनी है। पहली लाइन में इन्होंने लिखा है goods means every kind of movable property. Movable होनी चाहिए, मूवेबल मतलब जो चल फिर सके, जैसे ये मूवेबल है, ठीक है, कैलकुलेटर मूवेबल है, ठीक है, ये सब क्या है, मूवेबल है, ये पेंसिल मूवेबल है भाई साहब, ये सब क्या है, मूवेबल हो गई। बट क्रॉप, फसल, ग्रास, घास फूस, ग्रास, फसल जो है, वो मूवेबल है क्या? सवाल ये आता है भाई, खेत में फसल उग रही है तो वो तो अपनी जगह से ऐसे हिलती रहती है, उसको मूवेबल थोड़ी बोलते हैं। अगर आप एक गाय को कहीं बांध दोगे किसी रस्सी से तो आप उसको मूवेबल बोलोगे क्या? वो तो बस अपनी जगह में घूमेगी, तो वो मूवेबल थोड़ी है। आप किसी पैट को बांध के रखोगे तो उसको मूवेबल बोलोगे क्या? वो कोई मूवेबल थोड़ी है। मूवेबल मतलब तो आप फ्रीली मूव कर सकता हो, उसको मूवेबल बोलते हैं। तो जो क्रॉप्स है, अब वो हवा चलेगी तो इधर उधर घूमेगी, पर उसको मूवेबल तो नहीं बोलेंगे ना, वो कोई मूवेबल थोड़ी है। पर इन्होंने पता है क्या बोला कि कोई फसल है, ठीक है, कोई क्रॉप है और वो अभी उगी रही है पर वो बिक गई। जैसे पार्ले जी है, पार्ले जी क्या करता है, पहले ही खेत खरीद लेता है, फसल उग रही है अभी कटी नहीं है पर पहले ही खेत खरीद लेता है, तो अभी उसका ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है, ऑल्दो अब मूवेबल तो नहीं है वो, अभी खेत में लगी हुई है, पर कटने के बाद तो मूवेबल हो जाएगी ना, ठीक है। तो उसको भी अपन क्या मानेंगे, जिसका कॉन्ट्रैक्ट हो गया उसको भी हम क्या मानेंगे, गुड्स ही मानेंगे। तो अपन ने क्या पढ़ा गुड्स की definition, goods means every kind of movable property, कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी हो, मनी एंड सिक्योरिटीज पे जीएसटी नहीं लगता। हाँ, मनी का कन्वर्जन हो या सिक्योरिटीज का ब्रोकरेज हो तो वो सर्विस के अंदर देखेंगे हम, but includes actionable claim. Actionable claim पे जीएसटी लगता है। एक्शनेबल क्लेम मतलब वो जो हमने प्रीवियस लॉ में पढ़े थे, स्टेट लॉ में, लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग, गवर्नमेंट उस पर टैक्स लगाना चाहती थी, लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग को भी जीएसटी में इंक्लूड करना चाहती थी गवर्नमेंट, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, पूरा का पूरा शब्द एक्शनेबल क्लेम ही उठा के डाल दिया कि एक्शनेबल क्लेम पे जीएसटी लगेगा, ठीक है। जिससे, जिसको पढ़ के आपको लग रहा होगा कि सारे के सारे एक्शनेबल क्लेम गुड्स हैं और सारे के सारे एक्शनेबल क्लेम पे जीएसटी लगता होगा। एक्शनेबल क्लेम मतलब आज आपने कोई भी ऐसा एक्शन लिया जिससे आपको फ्यूचर में कोई पैसा मिलने वाला हो, ठीक है, जैसे इंश्योरेंस भी एक्शनेबल क्लेम हो गया, कोई सा भी एक्शनेबल क्लेम हो सकता है, लेकिन गवर्नमेंट सिर्फ और सिर्फ लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगाना चाहती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने गुड्स की डेफिनेशन में तो एक्शनेबल क्लेम डाल दिया, बट बाद में जाके नेगेटिव लिस्ट के अंदर लिख दिया कि एक्शनेबल क्लेम गुड्स ना तो गुड्स है ना सर्विस है, सिर्फ और सिर्फ लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग को छोड़ के, ठीक है। ऐसा गवर्नमेंट ने इसलिए किया, गुड्स की डेफिनेशन के अंदर एक्शनेबल क्लेम को इसलिए डाल दिया कि भाई कल कोई लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग के अलावा कोई चौथा पांचवा आइटम भी इंक्लूड करना पड़े जिसपे जीएसटी लगाने की इच्छा हुई गवर्नमेंट की, तो गुड्स की डेफिनेशन में तो एज इट इज वर्ड्स रहेगा एक्शनेबल क्लेम, लेकिन नेगेटिव लिस्ट जाके चेंज हो जाएगी, ठीक है। ये इसलिए किया। क्लियर है। ग्रोइंग क्रॉप्स का ऐसा है कि भाई कोई खेत में फसल है तो आप बोलोगे गुड्स कैसे है, तो मूवेबल ही नहीं है, तो आप इसको गुड्स के डेफिनेशन में क्यों इंक्लूड कर रहे हो? लेकिन भाई वो ऑलरेडी बिक गई, अभी तक तो वो फसल ही है, अभी तक कटी भी नहीं है, कटने के बाद मूवेबल होगी, लेकिन वो ऑलरेडी बिक गई, तो गवर्नमेंट ने कहा बिक गई तो उसको गुड्स मानो भाई, ठीक है। क्लियर है या नहीं है? अब कोई चीज सप्लाई, देखो कोई चीज अगर सप्लाई बन रही है, ठीक है, सप्लाई तो अभी हम पढ़ेंगे पूरा, अभी तो हम गुड्स की वर्ड डेफिनेशन ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। अभी अब तो हम आगे बताता हूँ चलो आपको, ठीक है।
सुनना मेरी बात। तो गुड्स, क्या लैंड एंड बिल्डिंग मूवेबल होती है कि नहीं होती, मैं बताओ मेरे को। क्या लैंड गुड्स की डेफिनेशन में आएगा कि नहीं आएगा? लैंड, लैंड तो मूवेबल नहीं है, तो लैंड गुड्स तो नहीं है। अब क्या लैंड सर्विस होगी वो अपन देखेंगे अभी, ठीक है, वो अपन अभी देखेंगे। इधर देखो तुम पहले गुड्स की डेफिनेशन क्लियर हुई कि नहीं हुई। गुड्स की डेफिनेशन कोई याद नहीं करनी आपको, ना कोई एग्जाम में पूछा जाएगा, ना कोई इसका रेलिवेंस है, बस आपको पता होनी चाहिए क्योंकि जीएसटी पढ़ रहे हैं तो गुड्स का मतलब तो पता हो, ठीक है। तो गुड्स का मतलब क्लियर है, कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी हो, बट मनी एंड सिक्योरिटीज को हटा दो, और includes actionable claim, lottery betting और गैम्बलिंग पे टैक्स लगाना था इनको क्योंकि प्रीवियस लॉ में भी टैक्सेबल था। Growing crops, grass and things attached to or forming a part of the land which are agreed to be served before supply or under a contract of supply. भाई एग्रीमेंट हो चुका है कि हम आपको ये फसल बेचने वाले हैं, तो क्या लग जाएंगे, उसको भी अपन गुड्स मान लेंगे। ये तो गुड्स की डेफिनेशन हो गई। अब सर्विस की डेफिनेशन पे आ जाते हैं। सर्विस की डेफिनेशन क्या बोला इन्होंने, बड़ी क्रिस्प डेफिनेशन रखी। सर्विस में बोला एनीथिंग अदर देन गुड्स, बोले गुड्स के अलावा जो भी बच गया। आप समझना ऐसी डेफिनेशन क्यों रखी, ये चाहते तो सर्विस की भी डेफिनेशन दे सकते थे बड़ी सारी, ठीक है। फिर उसमें से कुछ लोग उछल के आते और बोलते कि ये आइटम ना तो गुड्स की डेफिनेशन में आ रहा है ना सर्विस की डेफिनेशन में आ रहा है, तो जीएसटी मत लगाओ। फिर होता क्या, बार बार गवर्नमेंट गुड्स की डेफिनेशन बदलती, सर्विस की डेफिनेशन में अमेंडमेंट लाती, बार बार गुड्स की डेफिनेशन में अमेंडमेंट आते, सर्विस की डेफिनेशन में अमेंडमेंट आते। तो इन्होंने बोला भाई लोग तो जो एडवोकेट्स वगैरह होते हैं वो तो इसी उसमें बैठे रहते हैं कि भाई कोई भी लूप होल मिले और उसका बेनिफिट उठाएं और कोर्ट में जाएं, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा, एक काम करते हैं, सर्विस के डेफिनेशन बोल दी anything other than goods, goods के अलावा जो भी बच गया। अब एनीथिंग में सब कुछ आ गया, गुड्स सर्विस मतलब एनीथिंग अदर देन गुड्स। अब करो तुम कोई लूप होल ढूंढो अब तुम, तो anything other than goods, money and securities. तो मनी एंड सिक्योरिटीज ना तो गुड्स थे ना सर्विस है। भाई जैसे हमारा शुभम था, उसने मैडम को दो हजार रुपए दिए और दो हजार रुपए लिए, तो ना तो गुड्स है ना सर्विस है। हाँ मनी का कन्वर्जन सर्विस है, वो अपन देखेंगे। तो service means anything other than goods, money and security. Share market में पैसा लगाया, ना तो गुड्स है वो ना सर्विस है। Service means anything other than goods, money and securities, but includes activities relating to the use of money or its conversion by cash or by any other mode from one form, currency or denomination to another form, currency or denomination for which a separate consideration is charged. One form, one form का मतलब है कि भाई दो हजार का नोट था, उसके बदले पाँच सौ पाँच सौ के तीन ही नोट दिए। तो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करवाने का कन्वर्जन चार्ज लिया, उस पर भी जीएसटी लगेगा। एक करेंसी से दूसरी करेंसी में, ठीक है, एक करं वन फॉर्म, फॉर्म जैसे डीडी, डीडी से आपने कैश कन्वर्ट करवाया, ठीक है, डिनोमिनेशन मतलब 2000 और 500 वाला नोट, ठीक है। करेंसी मतलब इंडियन रुपीज से डॉलर में कन्वर्ट कराया, डॉलर से इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करवाया और कन्वर्जन चार्जेस लिए आपसे, ठीक है। जैसे होता है ना कि भैया ये मैं आपको 10 लाख रुपए दे रहा हूँ, इसका मेरे को डॉलर दे दो, तो वो आपको पूरे डॉलर नहीं देगा, थोड़ा सा कमीशन काटेगा अपना, थोड़ा सा अपना कमीशन काटेगा, ठीक है। तो वो क्या हो जाएंगे, वो सर्विस के अंदर आएगा। कुल मिला के आप समझ गए, फीलिंग समझो, भाव समझो, ना गुड्स की डेफिनेशन रटनी है ना सर्विस की। फीलिंग ये है कि भाई अगर आपको समझ में आ जाएगा, पैसा गया पैसा आया, उस पर कोई जीएसटी नहीं है। शुभम ने मैडम को 2000 दिए, मैडम ने वापस से 2000 दे दिए, उस पर कोई जीएसटी नहीं है। लेकिन अगर मैडम ने 100 रुपये का भी कमीशन रख लिया तो उस पर जीएसटी लगेगा, उस पर अपन उसको सर्विस मानेंगे, उसको अपन क्या मानेंगे, सर्विस मानेंगे। समझ में आ रहा है आपको? डॉलर से रुपीज में कन्वर्ट करवाया, जो कन्वर्जन चार्जेस लगे उसको अपन सर्विस मानेंगे। बैंक से डीडी बनवाया, डीडी मेकिंग चार्जेस लगे, उसको अपन सर्विस मानेंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी खाली पैसा दिया और बैंक में आपने एफडी करवाई और एफडी का पैसा वापस निकलवा लिया, उस पर कोई सर्विस ना, ना तो सर्विस है ना गुड्स है। तो मनी एंड सिक्योरिटीज ना तो गुड्स है ना सर्विसेज है, बट मनी का कन्वर्जन क्या है, वो सर्विस है। सिक्योरिटीज में ब्रोकरेज क्या है, वो वो सर्विस है। समझ रहे हो मेरी बात, क्लियर हुआ है नहीं हुआ? अब गुड्स के डेफिनेशन में और सर्विस के डेफिनेशन में ज्यादा नहीं उलझना, यहाँ से कुछ भी नहीं पूछते एग्जाम में, ठीक है। ये तो बस समझने के लिए है, पर क्लियर हुआ है नहीं हुआ इतना बता दो मेरे को आप कि गुड्स की डेफिनेशन समझ में आई, बेसिक बेसिक थोड़ा सा आइडिया कि गुड्स मतलब मूवेबल होती है। अब बेसिक कितना ध्यान में रखना है आपको कि मूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए तो गुड्स बोलते हैं। मनी एंड सिक्योरिटीज गुड्स में भी नहीं आते और सर्विस में भी नहीं आते। एक्शनेबल क्लेम गुड्स के अंदर इंक्लूडेड है क्योंकि लॉटरी बैटिंग और गैम्बलिंग पर टैक्स लगाना था। और कोई ग्रोइंग क्रॉप्स या ग्रास है, अब जैसे ग्रोइंग क्रॉप्स एंड ग्रास वाला जो पॉइंट है ना, उस पर आज तक एक एमसीक्यू भी नहीं पूछा गया, मतलब कोई रेलिवेंस ही नहीं है पूरे जीएसटी में, बट गुड्स की डेफिनेशन में डाल रखा है बस, ठीक है, क्लियर है। सवाल आता है कि लैंड एंड बिल्डिंग गुड्स है या सर्विस है, बताओ। तो इन्होंने बोला लैंड और बिल्डिंग ना तो गुड्स है ना सर्विस है, जीएसटी से बाहर रखा हुआ है इसको, लैंड एंड बिल्डिंग को। वो आप नेगेटिव लिस्ट देखोगे ना उसमें आएगा, अभी नेगेटिव लिस्ट में आएगा। नेगेटिव लिस्ट में वो आइटम दे रखे हैं जिसको ना तो गुड्स मानना है ना सर्विस मानना है, मतलब गवर्नमेंट उस पर जीएसटी नहीं लगा सकती। समझ में आ रहा है इतना? अब आते हैं कंसिडरेशन की डेफिनेशन पे। आप बिना पढ़े बिना देखे अपना दिमाग लगा के, क्योंकि कंसिडरेशन अपन ने बचपन में भी पढ़ा है सीपीटी वगैरह में, आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि अब अगला सवाल आता है कि आपने बैंक में पैसा जमा कराया और उसी को विड्रॉ कर लिया, ठीक है, बैंक में पैसा जमा कराया और उस पर जीएसटी उसी को विड्रॉ कर लिया, एफडी कराई तो उस पर तो कोई जीएसटी नहीं है, आपका पैसा था आपने निकलवा लिया। अब उस पर इंटरेस्ट मिला आपको, उसका क्या होगा वो सब आगे अपन देखेंगे। इंटरेस्ट ऑन एफडी का क्या होगा क्या नहीं होगा वो अपन आगे देखेंगे, ठीक है। उस पर अभी इतना डिटेल में मत जाओ, आगे यही आने वाला है, अब एग्जाम्पशन चैप्टर में अपन देखेंगे उसको। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि कंसिडरेशन वर्ड आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, कंसिडरेशन का क्या मतलब है, मतलब क्या दिमाग में आता है बिना बुक देखे एकदम लेमैन तरीके से आपको क्या लगता है कंसिडरेशन का मतलब क्या होता होगा? बचपन अपन ने सीपीटी में भी पढ़ा है, शायद आईपीसी में भी कहीं लॉ में पढ़ा होगा। कंसिडरेशन का मतलब क्या दिमाग में आता है आपके? यहाँ तो जबरदस्त समझदार बच्चे हैं भाई साहब, क्या कह रहे हैं, लिख रहे हैं to give something in return. Navni कह रही है सामान के बदले नंबर मिले। ये कौन सा कंसिडरेशन करके आई हो नवनी तुम, किसके नंबर ले आई तुम सामान के बदले? Something in return, anything in return, ये सब लिख रहे हैं आप बच्चे लोग, ठीक है। तो बिल्कुल बढ़िया बैच है, तो एकदम जबरदस्त इंटेलिजेंट बैच है। देखो कंसिडरेशन का मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न, किसी चीज के बदले में कुछ मिलना, ठीक है, किसी चीज के बदले में कुछ मिलना। कंसिडरेशन जरूरी नहीं हो कि मॉनेटरी हो, समझ रहे हो मेरी बात? कंसिडरेशन की एक खास बात है कि कंसिडरेशन जरूरी नहीं हो कि मॉनेटरी हो, बट उसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए। मतलब, मतलब यह है कि जैसे आपने अपने फ्रेंड को अपने शूज दिए और उससे उसका ब्लेजर ले लिया, बोले भाई तू मेरे शूज रख ले, तेरा ब्लेजर मेरे को दे दे, क्या ये कंसिडरेशन है? तो देखो शूज दिए और ब्लेजर दिया, पैसे मॉनेटरी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, बट इनका मॉनेटरी वैल्यू तो है ना। तो कंसिडरेशन जरूरी नहीं है कि मॉनेटरी हो, पैसों में ही हो, not, not necessary, but monetary value होना जरूरी है। तो शूज का भी मॉनेटरी वैल्यू है भाई, कुछ तो डेढ़ सौ रुपया देगा, याद है ना। तो शूज का भी मॉनेटरी वैल्यू होता है, ब्लेजर का भी मॉनेटरी वैल्यू है। तो कंसिडरेशन मतलब एक दूसरे को कुछ देना, किसी चीज के बदले में कुछ, something in return, not necessary कि वो मनी इन्वॉल्व हो, बट उसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए, इसको अपन कंसिडरेशन बोलते हैं। काइंड में भी हो सकता है कंसिडरेशन, ठीक है। अब एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, मैं आपको दो चार एग्जाम्पल देता हूं, आप मेरे को बताना कि क्या ये कंसिडरेशन है या नहीं है, है ना जी, ठीक है।
अब मान के चलो कि जैसे जय है हमारा, जय शाह। अब जय को भूख लगी, जय ने क्या किया, पिज़्ज़ा ऑर्डर किया, पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय आया, गेट पे खड़ा है, और जय ने देखा यार पैसे ही नहीं है, ठीक है। तो जय ने क्या बोला उसको कि भैया पिज़्ज़ा दे दो और पिज़्ज़ा के बदले में कुछ और ले लो, पैसे तो नहीं है। पिज़्ज़ा डिलीवरी वाले भैया ने बोला भैया क्या लें, तो जय ने अपनी घड़ी दे दी। जय ने क्या किया, अपनी वॉच दे दी। क्या ये कंसिडरेशन है या नहीं है, बताओ मेरे को, क्या ये कंसिडरेशन है या नहीं है? पहला वाला एग्जाम्पल जय वाला, बिल्कुल कंसिडरेशन है, ठीक है। दूसरा केस ले लेते हैं, मान के चलो, मान के चलो अब जैसे राखी है, राखी, राखी नहीं, राखी नहीं, जैसे मान के चलो मयंक है हमारा, मयंक ने अपनी गर्लफ्रेंड को एक आईफोन गिफ्ट किया उसके बर्थडे पे, क्या ये कंसिडरेशन है या नहीं है? मयंक ने अपनी गर्लफ्रेंड को एक आईफोन गिफ्ट किया उसके बर्थडे पे। अब आपको देखना पड़ेगा समथिंग इन रिटर्न। मैंने मयंक से बोला कि मयंक तुमने आईफोन गिफ्ट किया, तुम्हें क्या मिला? अरे सर क्या बता, अरे मैंने कहा क्या मिला बताओ। बोले sir natural love and affection मिला, सेटिस्फैक्शन मिला। मैंने बोला देखो भाई बात ऐसी है, जो मिला उसका मॉनेटरी वैल्यू है क्या? मिला तो सही। बोला सर, अरे मैंने कहा नहीं है, कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं है, सोच क्या रहा है। मैंने कहा वो खुश हो गई तो उसका क्या मॉनेटरी वैल्यू है? कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं है। वो खुश हो गई तो मैं सेटिस्फेक्शन मिला, उसका कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात? तो आईफोन दिया, बदले में क्या मिला? कुछ नहीं मिला भाई, उसका कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं है ना, जो सेटिस्फेक्शन मिला उसको देख के कि हाँ खुश हो गई चलो, दैट इज नॉट कंसिडरेशन। ठीक है, ठीक है। थैंक यू मिला, थैंक यू मिला, अब थैंक यू का कोई मॉनेटरी वैल्यू थोड़ी है। ठीक है, ठीक है। ये कौन है? उदित अरोड़ा सर, प्यार में दाम नहीं होता, ये आशिक है, पागल आशिक है। चलो हाँ दर्शन, चलिए चलिए।
तो हमने क्या देखा, मयंक ने आईफोन गिफ्ट करा, उसके बदले में उसे जो मिला। अच्छा एक बात बताओ, तीसरा एग्जाम्पल, आपने ऐसा सोचा, आप सभी ने, आप सभी ने ऐसा सोचा, आप अपने ऊपर एग्जाम्पल लो फिर सोच के बताना मेरे को आंसर है ना, कि भगवान CA Final पास करवा दे, इक्यावन सौ रुपये का डोनेशन चढ़ाऊंगा, ठीक है, इक्यावन सौ रुपये का डोनेशन चढ़ाएंगे, भगवान ने पास करा दिया आपको और आपने फिफ्टी वन हंड्रेड रुपीज़ का डोनेशन मंदिर में दान दे दिया, क्या ये कंसिडरेशन है या नहीं बताओ भाई। इस पे आपको लग रहा है कि आपको भगवान ने पास कराया है, वो आपकी आस्था है, बट एक्चुअल में ऐसा थोड़ी कोई डील हुई थी आपके और भगवान के बीच में, नहीं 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 इक्कीस सौ में नहीं इक्यावन सौ में पास कराएंगे, नहीं, ये तो आपका एक मन का वो था। तो आपको बदले में क्या मिला? कुछ नहीं, दान दे के खुशी मिली आपको, और तो क्या है, दान दे के खुशी मिली आपको, बस, ये कोई कंसिडरेशन थोड़ी है। अच्छा सपोज करो मैं मंदिर में गया है ना, मैं, और मैंने बोला मंदिर वालों को कि मैं आपको वन लाख रुपीस का डोनेशन देना चाहता हूं। उन्होंने कहा जजमान बहुत अच्छी बात है, पर मैंने कहा कि मैं चाहता हूं कि आप अपने टेम्पल के बाहर है ना, मेरा एक और बिजनेस है, है ना, कौन सा बिजनेस है, ए के जी टेक्सटाइल्स। मैंने कहा मैं चाहता हूं कि आप अपने मंदिर के बाहर है ना ए के जी टेक्सटाइल्स का एक बहुत बड़ा पैम्पलेट लगाओ, बड़ा सा पैम्पलेट टांग दो दो दिन के लिए ए के जी टेक्सटाइल्स, मैं आपको एक लाख रुपए का डोनेशन दे दूंगा। क्या ये कंसिडरेशन है या नहीं बताओ, क्या लगता है आप लोग? ये कंसिडरेशन हो गया, बदले में कुछ मिला ना, एडवर्टीजमेंट करवा लिया मैंने बदले में, ये कंसिडरेशन हो गया। थीम समझ पा रहे हो आप क्या चल रहा है? ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। असलम अंसारी ने बोला है कि सर एक्शनेबल क्लेम गुड्स कैसे हैं? असलम, तभी तो गवर्नमेंट ने अलग से दिखाया है एक्शनेबल क्लेम गुड्स में। अगर वो ऑटोमेटिकली दिख रहे होते कि गुड्स हैं तब तो अलग से दिखाने की जरूरत ही क्या पड़ती। तभी तो गवर्नमेंट ने गुड्स के डेफिनेशन में अलग से दिखाया है। गवर्नमेंट को पता था बाद में लोग नाटक करेंगे कि एक्शनेबल क्लेम तो ना गुड्स है ना सर्विस है, तो उस पर जीएसटी मत लगाओ, इसलिए गवर्नमेंट ने अलग से दिखाया है कि लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग को गुड्स ही मान लेते हैं, क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा था गुड्स माने या सर्विस माने, तो गवर्नमेंट ने गुड्स के डेफिनेशन में इंक्लूड कर दिया, क्योंकि टैक्स तो लगाना था लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे।
इसलिए अलग से दिखाया है गुड्स इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम। बाकी चीजों में तो नहीं लिखा गुड्स इंक्लूड पेन, ये तो नहीं लिखा, गुड्स इंक्लूड दिस कैलकुलेटर, ये तो नहीं लिखा, पर एक्शनेबल क्लेम क्यों लिखा? क्योंकि वो डाउटफुल था। चलो जी आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। लाइव क्लास में क्या है, आप लोगों के डाउट्स भी उसी टाइम सॉल्व हो जाते हैं, लाइव बेहतर रहता है मेरे ख्याल से। चलिए जी, एग्जाम्पल लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग बढ़िया एग्जाम्पल है। बैटिंग मतलब जुए में पैसा लगाया आपने, कसिनो में पैसा लगाया, गेम खेल रहे हो आप, कसिनो में पैसा लगाया। बैटिंग घोड़े, वो बैटिंग मतलब आपने लॉटरी का टिकट खरीद लिया, टिकट खरीद लिया लॉटरी का, और लॉटरी लगेगी तो बढ़िया, नहीं तो मतलब पैसा गया, लॉटरी का टिकट खरीद लिया, एक्शनेबल क्लेम, तो गुड्स मान लिया लॉटरी के टिकट को इन्होंने, ठीक है। लेट ज्वाइन किया है असलम ने शायद। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। तो अपन ने कंसिडरेशन देख लिया है ना जी। तो जैसे इसमें देखो, pizza received for a watch, yes it is a consideration, it is a consideration, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो कंसिडरेशन की डेफिनेशन में हमने क्या देखा कि समथिंग इन रिटर्न होना चाहिए जिसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए। जरूरी नहीं कि, जरूरी नहीं कि मॉनेटरी हो वो, मतलब कैश में ही हो, काइंड में भी हो सकता है, बट उसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए। आपकी मम्मी आपके लिए खाना बनाती है तो वो कोई कंसिडरेशन नहीं है, इमोशंस है, नेचुरल लव एंड अफेक्शन है, तो कंसिडरेशन नहीं है, ठीक है। चलो सर, बट गैम्बलिंग इलीगल है। निकुंज जी हमने तो शुरू में बताया आपको कि गवर्नमेंट ने जो लीगलाइज कर रखे हैं वो कसिनो वगैरह इलीगल थोड़ी है, हाई रेट पे जीएसटी लगाती है गवर्नमेंट इस पे, गैम्बलिंग पे गवर्नमेंट। देखो सिंपल सी बात है, सरकार का एक ही फंडा है, जो काम इलीगल तरीके से हो रहा है और पूरे देश को मालूम है हो रहा है, तो क्यों ना उसको लीगल करके उस पर टैक्स वसूला जाए। जैसे पहले बिटकॉइन था, गवर्नमेंट को मालूम है हो रहा है, तो क्यों ना उसको लीगल करके टैक्स लगाया जाए, ठीक है। आप आगे जीएसटी में देखोगे, जैसे किसी को अरेस्ट कर लेते थे पहले, तो ऑफिसर को, अफसर को पैसा देते थे वो छूट जाता था, है ना, अफसर को पैसा देते थे तो उसकी सजा कम हो जाती थी, जज को पैसा देते थे सजा कम हो जाती थी। अब सरकार को पता है कि ये काम हो रहे हैं, पैसे वाले लोग जेल जाने से पैसा देके जेल से बच जाते हैं, सरकार को पता है, गवर्नमेंट ने उसको लीगलाइज कर दिया। आप देखोगे ना सेक्शन 138 कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस आगे आएगा पेनल्टी चैप्टर के अंदर, वहां पे गवर्नमेंट ने बोल दिया, आ, हम ही बता रहे हैं आपको, गवर्नमेंट पता है क्या बोलती है, आप हमको इतना पैसा दे दो हम आपको जेल नहीं भेजेंगे। गवर्नमेंट बड़ी क्लियर है, मनी माइंडेड है। गवर्नमेंट ने कहा जो चीज हो रही है हमको पता है हो रही है, गलत सही बात अलग है, उस पर डिबेट मत करो, हमको पता है हो रही है और जनता कर रही है, तो इस काम करते हैं, इसको लीगलाइज करते हैं और उस पर अच्छा खासा टैक्स वसूलते हैं।
चलिए, ब्राइब कोई कंसिडरेशन नहीं है, ब्राइब इलीगल चीज है, ठीक है। चलिए, ये बात उन्हीं चीजों की है जो गैम्बलिंग भी वही है जो लीगलाइज गैम्बलिंग है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। अब कंसिडरेशन के डेफिनेशन रीड करते हैं। सर ये क्यों पढ़ रहे हैं कंसिडरेशन की डेफिनेशन? जब हम पता लगाएंगे ना ये सप्लाई है नहीं है, उसमें कंसिडरेशन शब्द भी आएगा, इसलिए वहां पे काम आएगी कंसिडरेशन की डेफिनेशन, इसलिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने जीएसटी कभी नहीं पढ़ा, मतलब इंटर में पढ़ा था जो बिल्कुल भी याद नहीं है, मतलब इंटर को मत गिनना, फाइनल में कभी देखा ही नहीं, कुछ भी नॉलेज नहीं है, ऐसे कितने लोग हैं जो फ्रेश हैं और कितने लोग ऐसे हैं जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं? दोनों लिख के बताओ एक बार, मेरा तो माइंडसेट क्लियर हो ना। इंटर वाला काउंट मत करना, उसको नील ही समझना, फ्रेशर हो ना, फ्रेश हो, first time in final, fresh. और कोई रिपीटर हो तो रिपीटर भी लिख देना, मतलब थोड़ा बहुत पढ़ रखा है तो वो लिख देना। चलिए Regular Batch है तो I was expecting this only, fast track में फिर भी रिपीटर्स होते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। चैंपियन बना दूंगा तुम्हें, तुम देख लेना, खुद की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, तुम्हें मजा आएगा। अभी तुम रुको तो अभी चार पाँच दिन तुमको लगेगा जी, है ना, चार पाँच दिन तो लगेगा, मैं खुद ही बोल रहा हूँ तुमको, फिर मजा आना लगेगा, क्योंकि इतने बैचेस पढ़ा दिए तो बच्चों का क्या एटीट्यूड रहता है वो समझ में आ गया मेरे को, ठीक है। तो कंसिडरेशन की डेफिनेशन रीड करते हैं। असलम तुम इस लेक्चर को फिर से देखना, शेड्यूल थ्री में ऑलरेडी हम पढ़ा चुके हैं एक्शनेबल क्लेम, अभी वापस से शेड्यूल थ्री आएगा, तुमने लेट ज्वाइन किया भाई, ठीक है। तो कंसिडरेशन मतलब समथिंग इन रिटर्न जिसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए। अब देखो इन्होंने क्या डेफिनेशन दी है, in relation to the supply of goods और services और both includes any payment made और to be made whether in money और अदरवाइज। आपने किसी को कोई पेमेंट किया या करने वाले हो इन मनी और अदरवाइज, मतलब, मतलब मनी के अलावा काइंड में भी हो सकता है। In respect of, in response to और फॉर द इंड्यूसमेंट ऑफ। अभी इंड्यूसमेंट वर्ड आ गया भैया, इंड्यूसमेंट का मतलब क्या है? इंड्यूसमेंट का मतलब है किसी को प्रवोक करना, किसी को प्रवोक करना। जैसे आपने देखा होगा, आप कभी हाईवे पे गए होंगे, ट्रिप व्रिप मारी होगी ना, तो रास्ते में बस रुकती है किसी रेस्टोरेंट पे खाना खाने के लिए, रुकती है ना, तो अब वो जो रेस्ट, जो बस वाला ड्राइवर है हमारा, वो एक पर्टिकुलर रेस्टोरेंट पे ही बस रोकता है फिक्स। आप बोलोगे ना भैया इस पे रोक ले, तो वो नहीं रोकेगा, उसका रोज का फिक्स है, वो उसी जगह रोकेगा। क्यों रोकता है? क्योंकि रेस्टोरेंट वाला उसको फ्री में खाना खिलाता है और पैसेंजर्स के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, भाई वहीं खाना खाना पड़ेगा क्योंकि बस ही वहीं रुकी है, ठीक है, बस ही वहीं रुकी है। तो वो एक फिक्स जगह बस रोकता है क्योंकि रेस्टोरेंट वाला उस कंडक्टर को या ड्राइवर को फ्री में खाना दे देता है। इंड्यूसमेंट, किसी को प्रोवोक करना कि भाई देख इनडायरेक्टली हम तेरे को दूसरा बेनिफिट देंगे, तू कर ले हमारे लिए काम। तो भले ही यहाँ पे इसको भी गवर्नमेंट ने क्या बोल दिया, ये भी कंसिडरेशन है। मतलब जो रेस्टोरेंट वाला बस ड्राइवर को फ्री में खाना खिला रहा है ना, वो भी कंसिडरेशन है, क्योंकि समथिंग इन रिटर्न, किसी चीज के बदले में कुछ मिल रहा है ना उसको, इंड्यूसमेंट, समथिंग इन रिटर्न। एक और एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे आपने देखा होगा ये फार्मा कंपनी होती है, दवाई वाली कंपनी है ना, ये क्या करती है, डॉक्टर्स को बोलती है कि सर आपकी क्रेटा बाहर खड़ी है, आप तो बस हमारी दवाइयां लिख देना पेशेंट्स को। होता है ऐसा, ठीक है, आप तो हमारी दवाइयां लिख देना, आपकी क्रेटा बाहर खड़ी है, ठीक है। क्या ये कंसिडरेशन है? डिबेटेबल है ये सर। क्यों? क्योंकि फ्री बीज जो है as per medical practitioner law वो इलीगल है, नहीं डॉक्टर्स एक्सेप्ट नहीं करेंगे, है ना, इलीगल है वो चीज़। इनफैक्ट अगर आप इनकम टैक्स पढ़े होंगे तो इनकम टैक्स के अंदर भी पता है क्या होता था, बिजनेस एंड प्रोफेशन। मैं इनकम टैक्स भी अभी आप लोगों को पढ़ाऊंगा, क्लास वाले बच्चों को, तो है ना, मैंने सोच लिया आपकी बात, मैं पढ़ा रहा हूँ इनकम टैक्स भी। इनकम टैक्स के अंदर पता है क्या होता था बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर, कि जैसे फार्मा कंपनी है, अब उसने डॉक्टर को फ्री बीज दिए, ठीक है, गाड़ी दे दी, कुछ भी दे दिया। सवाल आता था कि फार्मा कंपनी तो अपने डेबिट करती थी इसको पी एंड एल के अंदर, एक्सपेंस दिखाती थी कि भाई हमारा तो एक्सपेंस है, ठीक है, समझ रहे मेरी बात। बट अब एओ क्या करता था, उस एक्सपेंस को डिसअलाउ कर देता था। क्यों डिसअलाउ कर देता था? क्योंकि मेडिकल लॉ के हिसाब से वो चीज इलीगल है। तो एओ बोलता था कि भाई इलीगल खर्चों का एक्सपेंस कैसे क्लेम कर रहे हो तुम? तो फार्मा कंपनी बोलती थी घंटा इलीगल है, वो तो ले रहा है, इलीगल क्या है इसमें, वो उसकी गलती है, उसने क्यों लिया, ये तो हमारे बिजनेस की प्रैक्टिस है कि डॉक्टरों को खुश करने के लिए हम तो करेंगे ऐसा काम, इसमें क्या इलीगल है। तो इस पे केस चला पूरा। अब केस में फाइनल वर्डिक्ट ये आया, फाइनल जजमेंट ये आया कि भाई डिसअलाउ ही होगा, ये अलाउ नहीं होगा, आप ऐसा कर रहे हो तो करो, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन डिसअलाउ होगा।
ठीक है, डिसअलाउ होगा। फिर एक इनकम टैक्स में सेक्शन है 194 आर, गिफ्ट वाला, छोड़ो उस पर नहीं जाते हैं। कुल मिला के आप बात ये समझना, बात ये समझना कि अब इंड्यूसमेंट देना, इंड्यूसमेंट मतलब बस ड्राइवर वाला एग्जांपल ध्यान में रखो आप। बस ड्राइवर वाला एग्जांपल है कि बस ड्राइवर को या कंडक्टर को फ्री में खाना खिलाया जा रहा है किसी एक पर्टिकुलर जगह पे, बस रोकने के लिए इंड्यूस करना, किसी को प्रोवोक करना कि भाई तू ऐसा काम कर, तो उसको भी हम क्या माना जाएगा, इंड्यूसमेंट को भी कंसिडरेशन माना जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब जैसे डॉक्टरों को फ्री में कुछ गिफ्ट्स मिल रहे हैं, उसके बदले में वो दवाई लिख रहे हैं, तो वो भी इंड्यूसमेंट है। अब आप इलीगल लीगल पे छोड़ दो, बस वो इंड्यूसमेंट है, वर्ड को पकड़ो आप इंड्यूसमेंट। मैं इंड्यूसमेंट समझाना चाह रहा हूँ, आप मेरा इंड्यूसमेंट वाली फीलिंग समझ जाओ बस, ठीक है। इलीगल लीगल पे छोड़ो, बस ड्राइवर और कंडक्टर वाला तो लीगल है, ठीक है, समझ में आया आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्री बीज पे जीएसटी नहीं लगेगा क्योंकि इलीगल है ना। चलिए, तो अपन ने देखा एनी पेमेंट मेड और टू बी मेड, कोई पेमेंट कर दिया या करने वाले हैं, वेदर इन मनी और अदरवाइज किसी भी फॉर्म में, ठीक है, in respect of, in response to और for the inducement of the supply of goods and service और both, whether by recipient और एनी पर्सन। अच्छा एक बात बताओ, आपने जैसे मान के चलो नवनी है, नवनी गर्ग, सही नाम लिया क्या मैंने, नवनी, ठीक है, मतलब मेरे को लगा, मेरे को शायद ऐसा ध्यान है शायद आपका सरनेम गर्ग है ना। तो अब नवनी जो है, नवनी गर्ग, इन्होंने मेरी क्लास खरीदी, 8500 रुपीज़ दिए, इन्होंने नहीं दिए, इनके पापा ने पे करे या फिर इनके आर्टिकलशिप वाले बॉस ने पे करे, उससे क्या फर्क पड़ता है, कोई भी पे करे, कंसिडरेशन तो मिला ना मेरे को। डजेंट मैटर कि कंसिडरेशन का पैसा वही पैसा पर्सन देगा जो रेसिपिएंट है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, कोई भी किसी के बिहाफ पे पे कर सकता है, कोई जरूरी नहीं है कि कंसिडरेशन का पैसा वो पर्सन ही दे जो सर्विस ले रहा है। आप मेरे से सर्विस ले रहे हो तो आप ही मेरे को पैसा दोगे तभी जीएसटी लगाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है भैया। आपके बिहाफ पे कोई और भी पे कर रहा है तो उससे कोई मेरे को कोई लेना देना नहीं है, जीएसटी तो लगेगा, ठीक है, जीएसटी तो लगेगा, ठीक है। तो यही बात लिखा हुआ है, वेदर बाय रेसिपिएंट, कंसिडरेशन कोई भी दे, और by any other person, but shall not include any subsidy given by central government और स्टेट गवर्नमेंट।
लेकिन जैसे सपोज करो, सपोज करो एक फार्मर है, कौन कौन फार्मर, जैसे हमारा ऋषभ है भैया, देसी आदमी, एकदम किसान आदमी है, ऋषभ साहू। अब इसको एक ट्रैक्टर खरीदना है, क्या खरीदना है भैया, ट्रैक्टर खरीदना है। अब एक ट्रैक्टर एक लाख रुपए का आता है तो कितने, दस लाख रुपए का आता होगा, कितने का आता होगा, दस का तो आता ही होगा, ज़्यादा ही आता होगा, ठीक है। अज्यूम करते हैं दस लाख रुपए का ट्रैक्टर आता है, ठीक है। अब इस ट्रैक्टर, भाई किसान आदमी अब दस लाख रुपए कहाँ से आएंगे, तो गवर्नमेंट ने बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट ने बोला, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट ने बोला कि एक लाख रुपए की सब्सिडी हम देंगे। अंबानी जी ने बोला कि भाई दो लाख रुपए की सब्सिडी हम देंगे, ठीक है। और फिर हमारे सारे दोस्त भी आ गए ना भाई फार्मर की हेल्प करने के लिए, चलो हम भी हेल्प करते हैं। तो जैसे सपोज करो मैंने बोला कि ज़्यादा नहीं बीस हज़ार रुपये मेरा है ना। फिर इतने में अमित कुमार जी आए, बोले एटी थाउजेंड, ठीक है। फिर इतने में हमने उसको बोला इस फार्मर को, ऋषभ को, कि भाई तू भी कुछ दे दे। बोला ठीक है पाँच लाख मैं दे दूंगा, है ना, तेरा ही ट्रैक्टर ले रहे हैं। फिर राकेश गुप्ता को लाए, राकेश गुप्ता ने कहा एक लाख रुपए मैं दे दूंगा। फिर मोदी जी बोले भैया हम भी देना चाहते हैं, कितना हो गया इसका, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, पाँच, आठ, नौ, दस हो गए। तो, तो ट्रैक्टर ग्यारह लाख रुपए का था और मोदी जी ने भी एक लाख रुपए दे दिए, तो ग्यारह लाख रुपए इस तरीके से कंट्रीब्यूट हो गए भाई के पूरे ग्यारह लाख रुपए इस तरीके से हो गए, ठीक है। सवाल आता है कंसिडरेशन कितना माने, तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को जो सब्सिडी दे रही है ना वो कंसिडरेशन में नहीं जोड़ेंगे, बाकी सारा पैसा कंसिडरेशन में जुड़ेगा। मतलब स्टेट गवर्नमेंट का एक लाख और मोदी जी का एक लाख वो नहीं इंक्लूड होगा। कंसिडरेशन यहाँ पर नाइन लाख रुपीज मानेंगे, कंसिडरेशन अपन यहाँ पे क्या मानेंगे, नाइन लाख रुपीज मानेंगे। भाई गवर्नमेंट जो सब्सिडी दे रही है ना वो अपन इंक्लूड नहीं करेंगे कंसिडरेशन। अब इसका कॉन्सेप्ट आपको और वैल्यू ऑफ सप्लाई चैप्टर में समझ में आएगा जब वैल्यू ऑफ सप्लाई चैप्टर अपन पढ़ेंगे, ठीक है। तो कंसिडरेशन की डेफिनेशन पे फिर से आ जाते हैं वापस से। सर दो लाख रुपए अंबानी का, अरे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडी को छोड़ के बाकी सब इंक्लूड होगी, चाहे अंबानी हो, चाहे अडानी हो, चाहे एकेजी हो, चाहे चाहे नितिन ग्रोवर ही क्यों ना हो फिर वो, ठीक है। नितिन ग्रोवर कम थोड़ी अंबानी से। इधर देखो तो कंसिडरेशन अपन ने पढ़ लिया है ना भैया, नितिन जी समझ में आया। कंसिडरेशन अपन ने देखो आगे देखो, एनी पेमेंट मेड और टू बी मेड, पेमेंट कर दिया है, करने वाले हैं, वेदर इन मनी और अदरवाइज, मनी में या किसी भी फॉर्म में हो, In respect of, in response to और फॉर द इंड्यूसमेंट ऑफ, किसी को इंड्यूस करना, प्रोवोक करना, for the supply of goods and services, whether by recipient या रिसिपिएंट करे, चाहे कोई और पर्सन करे, और by any other person, but shall not include any subsidy, subsidy include नहीं होगी given by central government, state government. ये पहला वाला लाइन क्लियर हुआ आपको कंसिडरेशन का। मैं पूरा रिवीजन करवाऊंगा एंड में, भरोसा रखो, टेंशन नहीं को, अभी कल भी वापस से करेंगे, हो जाएगा। अभी लगेगा तो चार दिन ऐसा, बट अभी फिफ्टी परसेंट भी अगर समझ रहा है ना तुमको, फिफ्टी परसेंट भी, तो मान के चलो एकदम परफेक्ट ट्रैक चल रहा है। दूसरा रिवीजन मैं करवाऊंगा सत्तर हो जाएगा, तीसरे में नब्बे हो जाएगा। चार रिवीजन करेंगे हम पूरे बैच में, क्लास में ही, वो मेरी जिम्मेदारी है। तुमको पचास परसेंट समझना चाहिए बस, ठीक है। दर्शन जी क्या रिपीट करूं मैं कंसिडरेशन में, बताओ। कंसिडरेशन में मैंने आपको इतना बोला कि भारत सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, पहला वाला पार्ट पढ़ने को बोला है मैंने, सेकंड वाला पार्ट पढ़ने को नहीं बोला। फोरबियरेंस अभी हमने पढ़ा नहीं है, पढ़ना बाकी है। पहला वाले पार्ट में कोई तकलीफ है तो मुझे बताओ, ये पूछ रहा हूं मैं आपसे बस। भारत सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट कोई भी सब्सिडी देती है तो वो कंसिडरेशन में नहीं इंक्लूड होगी। उसके अलावा कोई भी दे वो सब कंसिडरेशन में इंक्लूड होगा, चाहे आपके मम्मी, चाहे पापा, चाहे अंबानी जी, चाहे कोई एनजीओ दे, चाहे आपका कोई दोस्त दे, चाहे आप खुद दो, सब कुछ इंक्लूड होगा, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट में इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। दूसरे पैरा पे आते हैं, the monetary value of any act और फोरबियरेंस। अब ये फोरबियरेंस क्या होता है? फोरबियरेंस मतलब होता है कुछ नहीं करने का पैसा, कुछ नहीं करने का पैसा। सर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट क्यों नहीं? वो आपको थोड़ी देर में समझ में आएगा ना, वैल्यू ऑफ सप्लाई में समझ में आएगा। अभी तो हमने सप्लाई भी नहीं सीखा, अभी तो हमने ये भी नहीं सीखा कि जीएसटी का जीएसटी लगेगा कि नहीं लगेगा, फिर आपको समझ में आएगा। पता है ऐसा क्यों है? अभी थोड़ा सा बता देता हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को क्यों नहीं जोड़ा। क्योंकि गवर्नमेंट बोलती है कि हम जो सब्सिडी देंगे ना उस पर हम जीएसटी नहीं लगाना चाहते, और जितना कंसिडरेशन होता है ना उतने पे जीएसटी लगता है। तो गवर्नमेंट बोलती है कि भाई हम ही सब्सिडी दे रहे हैं तो उस पर किस बात का जीएसटी? कोई जीएसटी नहीं। भाई एक बात बताओ, एक किसान है जो ट्रैक्टर खरीदने जा रहा है, उस ग्यारह लाख रुपए का ट्रैक्टर है, नौ, नौ लाख रुपए तो उसको कहीं से मिल गए, अंबानी से मिल गए, दोस्तों से मिल गए, खुद ने खुद ने लगा दिए, दो लाख रुपए सरकार दे रही है। अब वो भाई एक बात समझना, ग्यारह लाख रुपए का ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर कंपनी को दो लाख रुपए सरकार दे रही है और नौ लाख रुपए वो किसान देगा, ठीक है। तो अब जीएसटी अगर ग्यारह लाख रुपए पे लगे तो उसको अच्छा लगेगा क्या? जीएसटी नौ लाख रुपए पे ही लगेगा, इसलिए कंसिडरेशन में नहीं जोड़ा इस दो लाख। गवर्नमेंट जो सब्सिडी दे रही है ना, कितनी गलत बात होगी भाई। दिखाने के लिए तो ये होगा कि ग्यारह लाख का ट्रैक्टर है जो कि अब नौ लाख में ही आ रहा है, क्योंकि दो लाख रुपए की सब्सिडी, टू लाख रुपए की सब्सिडी गवर्नमेंट दे रही है, है ना। दिखाने के लिए तो ये हो गया, पता चला नौ लाख रुपए का ट्रैक्टर खरीदने जा रहे हैं जिसपे जीएसटी लग रहा है ग्यारह लाख रुपए पे। कितनी अपमानजनक वाली बात है, खराब ही है ना ये बात। इसलिए इसको कंसिडरेशन में नहीं लिया। जो चीज आपको वैल्यू ऑफ सप्लाई में ऑटोमेटिकली समझ में आएगी।
ठीक है। अब इधर देखो, अभी तो क्लियर हुआ थोड़ा बहुत निकुंज जी। अब अपन आते हैं फोर बियरेंस पे। फोर बियरेंस का मतलब क्या होता है? फोर बियरेंस, फोर बियरेंस मतलब कुछ ना करने के पैसे। जैसे, जैसे मान के चलो आपके ऑफिस के अंदर एक भैया होते हैं आर्टिकल, सीनियर आर्टिकल, जो आपका पूरा ऑफिस वही चलाते हैं, मैक्सिमम बॉस के काम वही करते हैं, सारे क्लाइंट उनको जानते हैं। स्पेशली जो मीडियोकर फर्म्स होती है ना उनके अंदर तो ये सीन बहुत है, जो ज़्यादा अच्छी फर्म्स में नहीं होता ऐसा, बट स्पेशली मीडियोकर फर्म्स में तो ऐसा होता है कि वो एक ही भैया होते हैं जो एकदम ज़बरदस्त होते हैं, मतलब है ना, उनको सब आता है, उनको सब आता है। अब वो भैया गलती से सीए बन गए, वो भैया क्या हो गए, सीए बन गए। अब वो सीए बन गए और उन्होंने अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी। अब आपके बॉस को डर लग गया कि भाई अगर इसने प्रैक्टिस शुरू कर दी, मेरे सारे क्लाइंट इसको जानते हैं, ये क्या करेगा, सारे क्लाइंट ले जाएगा मेरे, सारे क्लाइंट ले जाएगा। आपके बॉस ने उन भैया को 20 लाख रुपए दिए और बोला अगले 3 साल तक प्रैक्टिस नहीं करेगा तू, अगले 3 इयर्स तक तू प्रैक्टिस नहीं करेगा। अगर आपके भी ऑफिस में कोई भैया है तो नाम लिख के बताओ ऐसा, ठीक है, ठीक है। तो अगले, अगले 3 साल तक क्या करेगा तू, प्रैक्टिस नहीं करेगा। उसको 20 लाख रुपए दिए, नॉन कम्पीट फीस, कुछ ना करने का पैसा दिया। तो इस पे भी गवर्नमेंट ने बोला ये भी कंसिडरेशन है, ये फोर बियरेंस का पार्ट है, इसको हम क्या बोलते हैं, फोर बियरेंस बोलते हैं, फोर बियरेंस बोलते हैं। समझ में आया आपको क्या होता है ये, फोर बियरेंस हो गया, ये भी कंसिडरेशन का पार्ट है, ठीक है जी, क्लियर हुआ इतना। अच्छा एक और एग्जांपल ले लेते हैं फोर बियरेंस का। जैसे सपोज करो मनीष भैया, जैसे कोई लिख रहा है मनीष भैया, तो मनीष भैया को 20 लाख रुपए मिले, तो मनीष भैया को जो 20 लाख रुपए दिए ना आपके बॉस ने, वो क्या हो जाएगा, फोर बियरेंस हो जाएगा और उस पर भी जीएसटी लगेगा, ठीक है। प्रकाश राय कह रहा है सर वो भैया मैं ही हूँ। प्रकाश राय जी आप अपनी फर्म खोल लीजिएगा और अपने बॉस से नॉन कम्पीट पैसे लीजिएगा और उस पर जीएसटी भी भर दीजिएगा, ठीक है। चलिए वैसे मान के चलो मैं idt पढ़ा रहा हूँ, अब कोई सो कॉल्ड रिनॉन्ड फैकल्टी को लगे कि यार ये लड़का तो चल रहा है, हैं?
इस बैच के एंड होते होते तो आपको भी लगेगा कि हाँ यार बढ़िया बढ़िया था भाई, बेटर ही है, बेकार नहीं है। तो लगा यार लड़का तो चल रहा है। तो उन्होंने मेरे को बोला कि देखो एक काम करो, जवान लड़के हो, खेलने कूदने की उम्र है आपकी, है कहाँ कहाँ सुबह सुबह आके पढ़ाने लग जाते, बढ़िया मजे करो, दिल्ली गुड़गांव घूमो आराम से, है बाइक पे बिठाओ किसी को, मजा करो, काम करो, ये लो ये लो पचास करोड़ रुपए लो और लाइफ टाइम के लिए idt पढ़ाना बंद कर दो, बढ़िया नौकरी करो आराम से, क्या दिक्कत है, पचास करोड़ रुपए ले लो, ठीक है। ऐसा मेरे को बोला। अब सपोज करो मैं हार्दिक पांड्या की तरह निकल गया, मैं मान गया, है मान के चलो मैं मान गया, तो इसको भी क्या बोलेंगे, फोरबियरेंस, कुछ ना करने के पैसे। जैसे वो फाइव स्टार वाला ऐड देखा है ना तुमने, वो लड़का कुछ नहीं करता था, आंटी खुद ही उठ के करी, फिर आंटी उसको एंड में थैंक यू बोली, अगर किसी ने देखा है तो, है ना। तो कुछ ना करने के लिए कोई चीज मिलना, वो क्या हो जाएगा, वो भी फोरबियरेंस का पार्ट हो गया, वो भी कंसिडरेशन हो गया, उस पर भी गवर्नमेंट ने कुछ नहीं छोड़ा। आप जैसे जैसे लॉ पढ़ोगे ना आगे, आपको लगेगा गवर्नमेंट ने भाई कुछ छोड़ा ही नहीं, सब पे टैक्स लगाया है गवर्नमेंट ने, ठीक है, अपने हिसाब से लॉ बनाया पूरा। हम खुद लॉ में करें, अभी हम लॉ पढ़ नहीं रहे, हम लॉ बना रहे हैं, ये मान के चलो, ठीक है। आया आपको समझ? तो कंसिडरेशन का मतलब क्या है? The monetary value of any act or forbearance in respect to, in response to or for the inducement of the supply of goods and services, whether by recipient or any other person, but shall not include any subsidy given by central government or state government. ठीक है, तो हमने क्या देखा, कंसिडरेशन का मतलब अब इनडायरेक्टली याद नहीं करनी कंसिडरेशन डेफिनेशन आपको समझनी थी, अब मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। कंसिडरेशन मतलब क्या होता है, कोई भी किसी की समथिंग इन रिटर्न, किसी चीज के बदले में कुछ देना, ठीक है, चाहे वो कैश में हो चाहे वो काइंड में हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट उसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए, ठीक है, उसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए। कंसिडरेशन इंक्लूड इंड्यूसमेंट, किसी को प्रोवोक करना कि भैया ये काम कर लो, उसके बदले में हम आपको खाना देंगे फ्री में, ये देंगे, वो भी इंड्यूसमेंट भी इंक्लूड होगा। और फोरबियरेंस, कुछ नहीं करने के लिए पैसे देना, भाई कुछ नहीं करना भी तो करना हुआ, ठीक है। मेरा रोज मन करता है मैं पढ़ाऊं पढ़ाऊं पढ़ाऊं, अब किसी दिन नहीं पढ़ाऊं तो वो तो कर रहा हूं ना मैं कंट्रोल खुद को, है ना। कोई मेरे को पचास करोड़ रुपए देके शांत करा रहा है ना मेरी अंदर की इच्छा को, तो कुछ नहीं करना भी तो करना हुआ। तो कुछ तो इन्होंने क्या बोला, इंड्यूसमेंट भी कंसिडरेशन है और फोरबियरेंस भी कंसिडरेशन है, नॉन कम्पीट फीस। तो अब एग्जांपल देखो आप सेकंड वाला, सेकंड और थर्ड, ये तीनों एग्जांपल रीड कर लो फटाफट से जल्दी से एक बार।
हो गए, हो गए तीन एग्जाम्पल, आगे बढ़े। चलिए जी सर, आप भी गुवाहाटी से हो गया? नहीं जी, हम जयपुर राजस्थान से हूँ मैं तो। सर कॉम्प्लीमेंट्री में फूड की वैल्यू क्या लेंगे? जो फ्री में बाकी लोगों को खाना दे रहे हैं, थाली जो भी रेट है वो ले लेंगे, वो भी वैल्यूएशन में आएगा, ठीक है। अच्छा एक बार अभी अपन जैसे जीएसटी लॉ शुरू करें तो लॉ में कुछ वर्ड्स होते हैं, तो उनका थोड़ा सा मतलब बताता हूँ आपको, ठीक है। अब जैसे तेजस ने एक बढ़िया एग्जाम्पल लिया है, जैसे मान के चलो एक गरबा का कंपटीशन हो रहा है, ठीक है। अब हर बार दया बहन ही गरबा जीतती है, ठीक है, गरबा कंपटीशन अवार्ड में। तो अब की बार उनकी राइवल ने क्या किया, दया बहन को बोला कि दया बहन ये लो पचास लाख रुपए लो और अब की बार गरबा मत करना। और उनको दया बहन मान गई, और क्या हो गया, तो वो क्या हो गया, फोरबियरेंस हो गया, कुछ नहीं करने के लिए पैसे। तो अब दया बहन गरबा नहीं कर रही है तो ये भी तो कुछ करना ही हुआ, अपने पैर थिरकने वाले हैं, अब उनको रोकना ये भी तो कुछ करना ही हुआ। तो नॉन कम्पीट पे भी क्या लगेगा, फोरबियरेंस पे क्या लगेगा, जीएसटी लग जाता है, ठीक है। अब कुछ वर्ड्स हैं लॉ के अंदर, जैसे कुछ तो डिफाइन है अपने एक्ट के अंदर, define in the act, define in the act. जैसे लॉ में लिखा होता है मींस, लॉ में लिखा होता है इट मींस, इट मींस, समझना मेरी बात। जैसे मान के लिखो, मान के चलो कि ऋषभ बोल रहा है, ऋषभ बोल रहा है girl means Aarti only, girl means Aarti, इसका मतलब लड़की मतलब ही आरती है, उसको और कोई लड़की नहीं दिख रही। ऋषभ क्या बोल रहा है, गर्ल मीन्स आरती और कुछ नहीं, ठीक है। क्रिकेट मीन्स रोहित शर्मा, क्योंकि क्रिकेट मतलब ही रोहित शर्मा है और कुछ नहीं है, बाकी कुछ है ही नहीं। तो इट मीन्स मतलब बस जो है बस यही है और कुछ नहीं है, समझ रहे हो मेरी बात। तो एक लॉ में लिखा होता है ना इट मीन्स, इसका मतलब बस ये है, बस वही है और कुछ नहीं, ठीक है। जैसे कोई बोले idt मीन्स AKG, मतलब जो है idt में वो यही है बस, और कुछ नहीं, ठीक है। एक्सक्लूसिव लिस्ट, क्लियर है मीन्स का मतलब। एक होता है इंक्लूड, ये आगे जाके मतलब थोड़ा बेसिक शब्द पता होने चाहिए इसलिए। इट इंक्लूड्स, इंक्लूड्स का मतलब जैसे अब ऋषभ बोले गर्ल इंक्लूड्स आरती, मतलब और भी हैं लड़कियां बट उसमें आरती भी आती है, है ना ऋषभ भाई। तो ऋषभ की जर्नी मीन्स से इंक्लूड पे आ गई है अब, मतलब स्कूल में मीन्स में था ये, अब इंक्लूड पे आ गया है, इतने धोखे हुए इसके साथ, ठीक है। तो अब जैसे बोलते हैं कि क्रिकेट इंक्लूड्स रोहित शर्मा, तो बाकी खिलाड़ी भी आते हैं तो रोहित शर्मा भी आता है अब इसमें, ठीक है, ठीक है। तो अब कोई तुमसे पूछे ना, अब कभी ऋषभ तुमसे आरती पूछे ना कि मैं कौन हूँ, बोले तुम अब मीन से इंक्लूड पे आ गई हो, उसको समझ नहीं आएगा। लेकिन अगर वो जीएसटी पढ़ी हुई होगी या कोई सा भी लॉ पढ़ी हुई होगी तो उसको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो किसी को डायरेक्टली मत कहो कि मैं बेवफा हो चुका हूँ, तो बोले तुम मीन से अब इंक्लूड पे आ गई हो, ठीक है। तो इंक्लूड का मतलब है इंक्लूसिव लिस्ट, ये तो है ही, और भी आ सकता है, और भी आ सकता है। मीन्स मतलब सिर्फ और सिर्फ ये, इंक्लूड मतलब और भी आ सकता है, ठीक है। ये कोई कंप्लीट लिस्ट नहीं है, इंक्लूसिव लिस्ट है, ठीक है। चलिए जी, कर लिया। अब ये तो हो गए कुछ डिफाइन जो होते हैं एक्ट में, डिफाइन इन द एक्ट। एक होता है not define in the act, not defined in the act, act में ही डिफाइन नहीं है। जैसे कई वर्ड ऐसे हैं जो हमारे एक्ट में ही डिफाइन नहीं है। जैसे एक अरेस्ट वर्ड है, अरेस्ट, अरेस्ट के बारे में जानकारी दे रखी है सेक्शन नंबर 69 में, हमारे जीएसटी के अंदर सेक्शन नंबर 69 अरेस्ट। देख रहे हो आप खूबसूरती हमारे लॉ की, 69 में अरेस्ट कर रहे हैं, पर अरेस्ट का मतलब क्या होता है वो सेक्शन में दे नहीं रखा। सेक्शन नंबर 69 जानकारी देता है अरेस्ट के बारे में कि अरेस्ट कब होंगे, कितने टाइम के लिए अरेस्ट होंगे, किस केस में, वो बता रखा है, पर अरेस्ट का मतलब क्या है वो सेक्शन में डिफाइन नहीं है। तो अब कुछ ऐसे शब्द हैं जो हमारे एक्ट में डिफाइन नहीं है, तो उनका क्या करेंगे, तो अपन क्या करेंगे, उनको अदर एक्ट से मतलब निकालेंगे, उनका किसी दूसरे एक्ट से जाके उनको डेफिनेशन निकालेंगे। अगर दूसरे एक्ट में भी नहीं दे रखी तो उनका कॉमन पार्लेंस, जो उनका कॉमन मतलब होता है वो निकालेंगे फिर, नहीं तो किसी कोर्ट के जजमेंट से निकालेंगे कि भाई कोर्ट ने अगर किसी दूसरे एक्ट में डिफाइन है तो वो लो, किसी कोर्ट का जजमेंट आ रखा है तो वो ले लो, नहीं तो कॉमनली यूट्यूब गूगल पे जाओ उसका मतलब देखो फिर, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया आपको?
तो कुछ वर्ड्स दे रखे होंगे, मीन्स का मतलब क्या होता है, इंक्लूड्स का मतलब क्या होता है, और एक्ट में डिफाइन नहीं होंगे तो कैसे मतलब निकालेंगे वो अपन ने देखा। अब जैसे बिजनेस इंक्लूड्स, इसका मतलब ये इंक्लूडेड है, इसके अलावा कुछ और भी हो सकता है, इसके अलावा कुछ और भी हो सकता है, समझ रहे हो मेरी बात। चलो, तो अपन ने कंसिडरेशन की डेफिनेशन देखी, अपन ने गुड्स एंड सर्विसेज की डेफिनेशन देखी। अब आगे बढ़ते हैं। अब बाकी बिजनेस वगैरह सब बताऊंगा मैं आपको डेफिनेशन, लेकिन अभी समझना मेरी बात। अभी हम पढ़ रहे हैं सप्लाई। चैप्टर क्या है? सप्लाई। सप्लाई क्या बताता है कि अगर सप्लाई होगा तो जीएसटी लगेगा और सप्लाई नहीं होगा तो जीएसटी नहीं लगेगा। सप्लाई अगर होगा तो जीएसटी लगेगा, सप्लाई नहीं होगा तो जीएसटी नहीं लगेगा। ये बेसिक सी बात थी, ठीक है जी, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अब सप्लाई कैसे होगा या कैसे नहीं, तो देखो सप्लाई जो है ना, हम जो पढ़ रहे हैं ना वो हम सीजीएसटी एक्ट पढ़ रहे हैं। हमारे सिलेबस में सीजीएसटी एक्ट और आईजीएसटी एक्ट दे रखा है। अब मैं आपको इजी कर देता हूं, अब आप ये समझना कि हम अब जितना भी पढ़ेंगे ना आगे वो सीजीएसटी एक्ट में पढ़ेंगे, और प्लेस ऑफ सप्लाई करके एक चैप्टर है वो हम आईजीएसटी एक्ट में पढ़ेंगे। एसजीएसटी एक्ट हर स्टेट का अपना अपना होता है, जैसे अपन ने देखा था 31 स्टेट है, 31 का एसजीएसटी एक्ट होगा। SGST act is exactly similar to CGST act, बिल्कुल सेम होता है। तो हमको एसजीएसटी एक्ट नहीं पढ़ना, हमको सीजीएसटी एक्ट ही पढ़ना है। तो हम जो अब पढ़ रहे हैं वो सीजीएसटी एक्ट पढ़ रहे हैं। अब प्लेस ऑफ सप्लाई आईजीएसटी क्यों होता है वो अभी आपको समझ में आ जाएगा थोड़ी देर टाइम बाद जब हम प्लेस सप्लाई पे पहुंचेंगे, ठीक है। अभी हम पढ़ रहे हैं सप्लाई कि सप्लाई मतलब कि सप्लाई होगा तो जीएसटी लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा। अब सप्लाई कहाँ पे डिफाइंड है? सेक्शन नंबर सेवन के अंदर डिफाइंड है, section number seven of CGST act, ठीक है, ठीक है जी। अब देखना मेरी बात ध्यान से सुनना, सेवन के अंदर सेवन वन ए क्या बोलता है, सेक्शन नंबर सेवन वन क्या बोलता है? देखो पहली बात तो सेक्शन नंबर सेवन वन बोलता है सप्लाई इंक्लूड्स, इसमें ये चीजें इंक्लूड होती हैं। अब आप लॉ मेकर का मतलब समझना, इंक्लूड का मतलब है कि गलती से कल कोई और चीज आई तो पता है क्या बोलेंगे, देखो हमने तो डेफिनेशन में इंक्लूड वर्ड लिखा है, इसका मतलब कोई और चीज तो आ ही सकती है, मीन्स थोड़ी लिखा है सप्लाई मीन्स, हमने तो सप्लाई इंक्लूड लिखा है। इन्होंने ऐसा लॉ बनाया है, आप और मैं लॉ ही बना रहे हैं अभी बैठ के, इन्होंने ऐसा लॉ बनाया है कि भाई गलती से कोई केस वेस भी कर देना तो भाई लपेट ले। हमने इंक्लूड लिखा है यहाँ पे, सप्लाई इंक्लूड, सप्लाई मीन्स नहीं लिखा, ठीक है। तो सेक्शन नंबर सेवन वन ए क्या बोलता है? सबसे पहले सेवन वन ए बोलता है कि अगर चार कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाएं तो सप्लाई मानेंगे, अदरवाइज नहीं मानेंगे। अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाएं तो सप्लाई मानेंगे, मतलब तो जीएसटी लगेगा, अदरवाइज नहीं लगेगा। अभी चार कंडीशन कौन कौन सी है जी, देखो। पहला, All forms of supply of goods and services, all forms of supply of goods and services. Second condition है, मैं, मैंने इसको तोड़ दिया, मतलब एक मैंने एक डेफिनेशन को तोड़ दिया, चार पार्ट में तोड़ दिया। पहला अभी समझ में आएगा, है ना, पेशेंसली देखो। All forms of supply of goods and services made or agreed to be made for consideration in the course or furtherance of business. अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी तो ही सप्लाई मानेंगे, अदरवाइज नहीं मानेंगे। अब आपने एक कंसिडरेशन तो देख लिया है ना जी, नोट वोट कुछ नहीं करना जी, सब किताबों में देखो आपके ऊपर है, आप चाहो तो एक कॉपी बना लो अपनी। जैसा होता है ना कि अभी आप पढ़ रहे हो, अब एग्जाम तक क्या पता कुछ चीजें दिमाग में भूल जाए, तो थोड़ा थोड़ा लिख लो, जब किताब आ जाए, बुक आ जाए तो बुक के ऊपर लिख लेना, है ना, या फिर एक कॉपी बना के रखो, आपको कोई चीज लगती है, कोई एग्जाम्पल अच्छा लगता है तो लिख लिया करो साथ में, वो आपके लिए है। पर मेरे नोट्स ऐसे हैं कि नोट्स में सब कवर्ड है, तो अलग से कोई नोट्स बनवाने की नीड नहीं है, क्योंकि नोट्स में मैंने बना ही ऐसा है, ठीक है, वो टाइम सेविंग के लिए आपका। तो आप ये कर सकते हो। अगर मैं लिखवाने लग जाऊं तो बैच, बैच 180 घंटे का हो जाएगा फिर, ठीक है। तो आप नोट कर लो थोड़ी। मैंने प्रीवियस बच्चों के फीडबैक से पहले मेरे को लगता था कि बिल्कुल ही जरूरत नहीं है लिखने की, तो हर बैच के एंड में मैं एक फीडबैक फॉर्म या भरवाता हूँ। तो उन्होंने किसी ने लिखा, कई बच्चों ने, कि सर अपने जूनियर्स को ये सजेस्ट कीजिएगा कि भाई वैसे उस टाइम पढ़ते हैं तो लगता है परफेक्ट हो गया, लेकिन लिख लें थोड़ा बहुत तो सही रहता है, ठीक है, ठीक है जी। कस्टम भी तो पढ़ाएंगे, कस्टम एफटीपी सब होगा भाई असलम जी। चलिए, तो सप्लाई सेवन वन हम शुरू कर रहे हैं। All forms of supply of goods and services made or agreed to be made for consideration और in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। अब ये all forms of supply of goods and services का मतलब क्या है? All forms of supply of goods and services such as sale. देखो पहले वाले जो टैक्सेस है ना, वैट, सेल्स टैक्स, वो तो सेल पे लगते थे। यहां तो इन्होंने क्या बोला है कि all forms of supply of goods and services such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal. तो सेल तो एक पार्ट हो गया, पहले तो, पहले तो टैक्स सिर्फ सेल पे लगता था, अब तो सेल पे भी लगेगा, ट्रांसफर पे भी लगेगा, एक्सचेंज पे भी लगेगा, बार्टर पे भी लगेगा, लाइसेंस पे भी लगेगा, सब पे लगा दिया, ब्रॉड व्यू कर दिया, बच ना पाए कोई, ठीक है। अब ये जो टर्म्स दे रखे हैं ना आपको, 8 नाम दे रखे हैं, sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal, ये हमारे जीएसटी लॉ में डिफाइन नहीं है, लेकिन अब इनका जनरल मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताता हूं। सेल का मतलब क्या होता है कि भाई आपने कोई किसी को ये पेन दिया, ये पेन लो भैया कितने का, 20 रुपए का, आपने ये पेन दिया और उससे 20 रुपए ले लिए, मतलब टाइटल दे दिया गुड्स का, पैसे ले लिए, सेल हो गई। सेल पे, सेल को इन्होंने क्या बोला, जीएसटी किस पे लगेगा, चारों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाएंगी। पहली कंडीशन क्या है, all forms of supply of goods and services.
ऑल फॉर्म्स में पहला है सेल, सेल हो गई, ठीक है जी, कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई। सेल के अलावा दूसरा ट्रांसफर। ट्रांसफर मतलब, मतलब मैंने मेरे दोस्त को बोला, जैसे आपके स्कूल में भी होता होगा कि भाई दो पेन है क्या, बोले नहीं भाई एक ही है, तो बोले भाई एक ही चाहिए दे दे। तो आपने अपने दोस्त को पेन दिया, बोले ले भाई ट्रांसफर, काम करके वापस दे देना, दैट इज ट्रांसफर, ठीक है। तो सर जी ट्रांसफर पे जीएसटी लगेगा क्या? मैंने बोला देखो ऑल फॉर्म्स में इंक्लूड होता है ट्रांसफर, जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा वो चारों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाएंगी तब पता चलेगा, ठीक है। मैंने बोला है ऑल फॉर्म्स के अंदर इंक्लूड होता है ट्रांसफर, जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा वो चारों कंडीशन को देखेंगे फिर अपन, ठीक है। तो सेल भी ऑल फॉर्म्स में इंक्लूड होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये देखो, ये एक पुराने बैच का बच्चा बैठा है प्रणय कोहली, पूरा लेक्चर देख लिया, उसके बाद लिखता है सर मैं तो एग्जाम दे चुका हूँ लेकिन मैं क्यों देख रहा हूँ। देख लो आप, वैसे भी घर पे टाइम पास ही कर रहे हो। सेल, ट्रांसफर, बार्टर। बार्टर मतलब क्या होता है, किसको पता है बार्टर का मतलब क्या होता है? एनीवन, एनीवन। तेजस जी बार्टर का मतलब पता है क्या आपको? एक बार वीडियो लाइक कर देना, इतने लोग लाइव, लाइव बैठे हैं, कुछ तो शर्म कर लो। अभी तुमको मेरे पे ही भरोसा करना है तो लाइक वाइक तो मार दो तुम। नवनी बोलती है सामान के बदले सामान। नवनी का तो अलग ही चल रहा है भैया सीन, पहले सामान के बदले नंबर, अब सामान के बदले सामान। बार्टर का मतलब है system of exchange of article is known as barter system, ठीक है। किसी चीज के बदले में कुछ देना। जैसे मान के चलो मेरी लैपटॉप की दुकान है, है ना, और तरुणा की मोबाइल की दुकान है, तरुणा की मोबाइल की दुकान है। तो तरुणा ने मेरे को बोला कि आप लैपटॉप मेरे को दे दो, मैं मोबाइल आपको दे देती हूँ। हमने ये काम करना किया, मैंने अपना लैपटॉप इसको दे दिया नया, इसने मुझे नया मोबाइल दे दिया, वो भी ऑल फॉर्म्स के अंदर इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। जैसे हरविंदर क्या बोल रहे हैं, अगर तुम मेरी बहन से शादी करोगे तो मैं तुम्हारी बहन से कर लूंगा। इतना क्रिएटिव तो नहीं हूँ भैया मैं, ठीक है, ठीक है। तो अपन क्या बोलेंगे, बार्टर का मतलब समझ में आया आपको, ठीक है। आगे देखते हैं। तो ट्रांस सेल, ट्रांसफर, बार्टर तीनों का मतलब समझ में आया। आगे क्या दे रखा है, एक्सचेंज। एक्सचेंज का मतलब किसी को पता हो तो बताओ। एक्सचेंज, एनीवन।
अभी तुमको पता है कॉन्फिडेंस कब आएगा, जब तुमसे सारे क्वेश्चन ऐसे निकलेंगे ऐसे, तुम बोलोगे अरे बच्चा चैप्टर है कुछ है ही नहीं। एक्सचेंज का मतलब क्या है? देखो बार्टर और एक्सचेंज में क्या डिफरेंस है वो मैं बताता हूं आपको। बार्टर में तो सामान के बदले में सामान, पैसा इन्वॉल्व नहीं है कहीं पे भी। एक किलो चावल, one K G rice, five K G wheat, barter, ठीक है, जैसे पहले के जमाने में होता था, ठीक है। बट एक्सचेंज का मतलब क्या है, आपने अमेज़न से एक फ़ोन मंगवाया, आपने अमेज़न से क्या किया, एक फ़ोन मंगवाया। फ़ोन कितने का था, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का फ़ोन था, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। अब आपने अमेज़न से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का फ़ोन मंगवाया और आपने अपना पुराना फ़ोन एक्सचेंज पे दे दिया। पुराना फ़ोन कितने का, टेन थाउजेंड एक्सचेंज, और फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपने कैश में दे दिया। तो एक्सचेंज में सामान भी जाता है और पैसा भी जाता है, बार्टर में सामान के बदले सामान ही जाता है, ठीक है। ये डेफिनेशन काम की नहीं है, हमारे लॉ में भी नहीं दे रखी, पर मतलब तो पता हो, पढ़ रहे हैं तो, कि बार्टर का मतलब क्या है, एक्सचेंज का मतलब क्या है, ठीक है। चलो जी, क्या कह रहे हो, अल्टा पल्टा? अरे वो तुम दुकान से सामान खरीद के लाते हो और एक्सचेंज करा के लाते हो, वो एक्सचेंज मतलब नहीं है यहाँ पे, ठीक है। लाइसेंस, लाइसेंस का मतलब क्या है? लाइसेंस, रेंटल, लीज, डिस्पोजल। जैसे रेंट और लीज पे आते हैं पहले, लीज पे कोई जगह देना, रेंट पे देना, वो भी ऑल फॉर्म्स में इंक्लूड होता है, ठीक है। लाइसेंस, जैसे वो एमबीए चाय वाला फ्रेंचाइजियां बांटता था, है ना। मैकडी का आउटलेट आपको खोलना है, डोमिनोज को खोलना है, ठीक है। आपको किसी चीज का लाइसेंस मिल गया, उसके बदले आपने पैसे दिए। डिस्पोजल वो अभी आगे देखेंगे अपन, अभी आएगा आएगा थोड़ी सी देर में। तो हमने क्या देखा, सप्लाई मतलब all forms of supply of goods and services such as sale, transfer, barter, exchange, licence, lease, rental, disposal, है ना। मेड और अग्रीड टू बी मेड मतलब ट्रांसफर हो गया या होने वाला है, सेल हो गई या होने वाली है, मेड हो गई या अग्री टू बी मेड, मतलब या तो हो गई या होने वाली, agree to be made. For consideration, किस चीज के बदले में, कंसिडरेशन के बदले में, कंसिडरेशन के बदले में। और चौथा, इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, मतलब आपका बिजनेस का वो होना चाहिए, जो सप्लायर है ना, जो कर रहा है, सुनना मेरी बात, जो ये बंदा कर रहा है, ट्रांसफर कर रहा है, सेल कर रहा है, वो उसके बिजनेस का पार्ट होना चाहिए, इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस के पार्ट से होनी चाहिए वो, ठीक है। बिजनेस होना चाहिए उसका, किसका बिजनेस, सप्लायर का बिजनेस होना चाहिए, ठीक है। किसका बिजनेस, सप्लायर का बिजनेस होना चाहिए, ठीक है। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आपके फ्रेंड आपके फ्रेंड ने आपको शूज दिए और उसके बदले आपने उसको अपना ब्लेजर दिया, क्या ये सप्लाई है या नहीं? अब चारों कंडीशन में डाल के देखो, all forms of supply of goods and service है या नहीं? हाँ जी ट्रांसफर है जी, ट्रांसफर है, ट्रांसफर है जी, शूज दिया ब्लेजर मिला, है ना। मेड और अग्रीड टू बी मेड, हाँ जी हो गया, हमारे बीच में एक काम हो गया। कंसिडरेशन, हाँ जी कंसिडरेशन भी है, शूज के बदले में ब्लेजर आया, कंसिडरेशन तो आई ना, समथिंग इन रिटर्न। क्या कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है क्या? क्या आपका धंधा है ये? नहीं जी नहीं, धंधा तो। तो क्या ये जीएसटी लगेगा इस पे? नहीं जी नहीं, कोई जीएसटी नहीं लगेगा, कोई जीएसटी नहीं लगेगा, है। ये क्लियर हुआ? चलो अब मैं आपसे दो, एक दो एग्जांपल बना के देता हूं, आप मुझे बताना। जैसे मान के चलो, मान के चलो कौन था वो? देवेश था, देवेश। देवेश बोलता है, देवेश ने क्या किया, पिज्जा ऑर्डर किया था, है ना। शुभम था, शुभम था, शुभम था, शुभम था, शुभम ने पिज्जा ऑर्डर किया था और पैसे थे नहीं, डिलीवरी बॉय को इसने पैसे के बदले कुछ और दे दिया। क्या दिया था? घड़ी दी थी, वॉच दिया था अपना। क्या ये सप्लाई है या नहीं है? चलो सब लोग सोच के बताओ और चैट बॉक्स में सब लिखेंगे, जो नहीं लिखेगा उसके 59 आएंगे, ठीक है, जो नहीं लिखेगा उसके 59 आएंगे, जो गलत लिखेगा उसके 69 और जो सही लिखेगा उसके 79। क्या ये सप्लाई है या नहीं? तो आप लिखो सप्लाई, नॉट सप्लाई और सप्लाई, बस ये लिखो, यस नो मत लिखो, नॉट सप्लाई और सप्लाई, बस ये लिखो आप। केस क्या है फिर से रिपीट करता हूं, डोमिनो से पिज्जा आया, शुभम के पास पैसे नहीं थे और उसने पैसे की जगह अपनी घड़ी दे दी, तो वो सप्लाई है या नॉट सप्लाई है? चलिए मैं बताता हूं। क्या वो all forms of supply of goods and services है? हाँ जी, सेल है, पिज्जा बेचा है, पिज्जा बिक गया, पिज्जा के बदले में घड़ी मिल गई, पिज्जा बिक गया। मेड और अग्रीड टू बी मेड है? हाँ जी हाँ जी, मेड और अग्रीड टू बी मेड तो है। क्या कंसिडरेशन मिला? हाँ जी, घड़ी मिल गई ना। क्या इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है? डोमिनोज का तो पिज्जा बेचना बिजनेस ही है ना, पिज्जा बेचना तो डोमिनोज का बिजनेस नहीं है क्या? सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है हमको, supplier in the course of furtherance of business. आप एक बात बताओ, डोमिनोज से जब पिज्जा आएगा तो क्या उस बिल पे जीएसटी लग के नहीं आएगा? ऐसा बोलेगा क्या वो, अच्छा सर जी अगर आप कैश दोगे तो जीएसटी लगा देंगे, अगर आप घड़ी दोगे तो जीएसटी नहीं लगाएंगे, ऐसा होता है क्या? ऐसा होगा क्या? बताओ आप। डोमिनोज का बिजनेस नहीं है क्या पिज्जा बेचना? कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है क्या?
वो ऐसा करेगा कि अच्छा अच्छा आप अगर कैश में पैसा दोगे तो हम जीएसटी लगा देंगे बिल में, नहीं तो हम जीएसटी हटा देंगे। आप घड़ी दे रहे हो, चलो जीएसटी हटा देते हैं। ऐसा होता है क्या? तुम कैसे लिख रहे हो नॉट अ सप्लाई? अभी आया समझ में? चारों कंडीशन में डाल के देखो, चारों कंडीशन में डाल के देखो। चलो जी आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल लेता हूं। आपने अपना क्या किया, सेल ऑफ, आंसर लिखना, आंसर बताना, sale of old phone to a friend for five thousand rupees, ये सप्लाई है नहीं है? भावेश कुछ भी मान लो, ट्रांसफर मान लो, बार्टर मान लो। ट्रांसफर एक ब्रॉड टर्म है, बार्टर इंक्लूड ट्रांसफर। ये सप्लाई है या नहीं है? फोर्थ वाला, sale of old phone to Cashify. Cashify क्या है? एक मोबाइल कंपनी है जो पुराने मोबाइल खरीदती है फिर बेचती है, पुराने मोबाइल खरीदती है फिर बेचती है। अब इसका बताओ, फोर्थ वाले का बताओ, फोर्थ वाले का बताओ सप्लाई है या नहीं है। चलो फोर्थ वाले पे पहले आ जाते हैं। आपने अपना पुराना फोन कैशिफाई को बेचा, जो एक मोबाइल कंपनी है, पुराने फोन बेचती है, है ना जी। कंडीशन देखो, क्या ये ऑल फॉर्म्स है? All forms of supply of goods, हाँ जी ऑल फॉर्म्स तो है, सेल हो गया। मेड और एग्रीड टू बी मेड है, हाँ जी, पैसा मोबाइल दे दिया, पैसा ले लिया। कंसिडरेशन है, हाँ जी, मोबाइल दे दिया और पैसा ले लिया। क्या इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है? सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, सप्लायर कौन है? आपने अपना पुराना फोन बेचा, आपका धंधा है क्या पुराना फोन बेचने का? अरे धंधा है क्या तुम्हारा पुराना फोन बेचने का? तो फिर तुम कैसे लिख रहे हो सप्लाई है? धंधा है तुम्हारा। एक बात तुम प्रैक्टिकली सोचना, तुमने अपना पुराना फोन कैशिफाई को बेचा है कंपनी को, और सरकार तुमको बोले कि जीएसटी भरो, तुम भर सकते हो क्या जीएसटी? है क्या तुम्हारे पास जीएसटी नंबर? बिजनेस है तुम्हारा, तुम जीएसटी भर सकते हो? सरकार तुमको बोले जीएसटी भरो, भरो, भरोगे तुम जीएसटी? तो कैसे बोल रहे हो तुम सप्लाई है? खुद ही सोचो तुम प्रैक्टिकली, तुम अपना पुराना फोन किसी को बेचते हो तो तुम जीएसटी भरते हो सरकार को उस पर।
नहीं नहीं, कोई आरसीएम नहीं लगेगा, सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, it is not a supply, it is not a supply. आपने अपनी पुरानी कार बेची कार देखो डॉट कॉम को, आपने अपनी पुरानी कार बेची कार देखो डॉट कॉम को, it is not a supply, getting it? अभी थोड़ा थोड़ा क्लियर हुआ तुम्हें? जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा अभी तो हम वही देख रहे हैं सप्लाई में। थोड़ा थोड़ा क्लियर हुआ? सूरज नहीं, सूरज इसका एक वैल्यूएशन में एक टॉपिक है मार्जिन स्कीम, उसमें पढ़ाएंगे आपको, समझ में आएगा। आया समझ में इतना? एक और क्वेश्चन पूछूं, एक और क्वेश्चन पूछूं, ठीक है। मान के चलो आपने गिफ्ट वाला एग्जांपल तो ले लिया ना अपन, गिफ्ट वाला एग्जांपल, गिफ्ट वाले एग्जांपल का क्या होगा? गिफ्ट वाला एग्जांपल तो कंसिडरेशन ही नहीं है आईफोन वाला, तो उसको अपन वैसे भी सप्लाई नहीं मानेंगे, ठीक है। बार्टर एंड एक्सचेंज सेम नहीं है, बार्टर एंड एक्सचेंज डिफरेंट है। एक्सचेंज में मनी का इन्वॉल्वमेंट भी हो जाता है, पर बार्टर में सिर्फ और सिर्फ सामान के बदले सामान। एक्सचेंज में सामान भी जाता है और कुछ पैसा भी दे सकते हो साथ में। सपोज टाटा के डीलर ने एक कार कार देखो पे दे दी, ये कैसे प्रैक्टिकली पॉसिबल है? मतलब टाटा बेच रहा है कार देखो के थ्रू अपनी कार, तो वो तो बिजनेस ट्रांजेक्शन हो गया, फिर उस पर लगेगा जीएसटी, लगेगा जीएसटी करण जी, ठीक है। अच्छा सर, अब मैं आपको एक और टॉपिक बताता हूँ इसी से रिलेटेड, कंसिडरेशन से रिलेटेड ही।
ये देखो एक सर्कुलर आया था डोनेशन पे, ठीक है, डोनेशन पे एक सर्कुलर आया था, वो आप ध्यान से देखना क्या सर्कुलर था। इसमें लिखा हुआ है मिस्टर एक्स ऑफ यूपी, एक पर्सन है मिस्टर एक्स यूपी का, ओनर ऑफ पब्लिशिंग हाउस, वो कोई पब्लिशिंग हाउस का ओनर है, ठीक है, कोई पब्लिश करते होंगे, किताब विताब बनाते होंगे, कुछ भी पब्लिश करते होंगे। डोनेटेड बेंच टू हॉस्पिटल, उन्होंने हॉस्पिटल को बेंच डोनेट करी। ऐसे होता है ना हॉस्पिटल्स में, गार्डन्स में बेंच डली हुई रहती है, उन्होंने हॉस्पिटल को बेंच डोनेट करी और बेंच पे लिखा हुआ है if it is written on bench donated by mister X, ऐसे नाम तो लिख ही देते ना बेंच पे कि भाई इस, इस पर्सन ने डोनेट करी, किसी की याद में करी या कैसे भी करी, है ना, डोनेट बाय मिस्टर एक्स, कोई एडवर्टीजमेंट नहीं है, नो एडवर्टीजमेंट। भाई खाली नाम लिख देना कोई एडवर्टीजमेंट थोड़ी हो जाएगा। आप कोई दान दे दोगे, पंखा, पंखे पे अपना नाम लिखवा दिए, भेंट, गिफ्टेड थ्रू दिस, वो कोई एडवर्टीजमेंट थोड़ी है। खाली नाम लिखवाना इज नॉट एडवर्टीजमेंट। सर्कुलर क्या होता है? सर्कुलर, सर्कुलर मतलब एक क्लैरिफिकेशन कि लोग कुछ भी कुछ भी अज्यूम कर रहे थे। कोई पर्सन बोलता है नहीं नहीं नाम लिखवाना भी एडवर्टीजमेंट है, कोई बोल रहा है नहीं है, तो लॉ ने क्लैरिफाई कर दिया क्या है क्या नहीं, इसको सर्कुलर बोलते हैं, ठीक है। तो ये कोई एडवर्टीजमेंट नहीं है। लेकिन अगर वो बेंच पे ऐसे लिखवाए donated by mister X publishing house UP, अपना नाम तो लिख ही दिया, साथ में अपने बिजनेस के बारे में भी लिख दिया, पब्लिशिंग हाउस है मेरा, मैं यूपी का हूं, ऐसा लिख दिया, अपना कॉन्टेक्ट नंबर भी डाल दिया, then it is advertisement and then it is supply, then it is advertisement and then it is supply. Getting it? समझ में आ रहा है आपको? क्लियर है या नहीं है? कब एडवर्टीजमेंट, कब सप्लाई होगा कब नहीं। देखो मैंने आपको क्या बताया, अगर नॉर्मली मंदिर में दान दे के आओगे तो वो कोई सप्लाई नहीं है, पर अगर मैंने बोला कि मेरा बैनर लगाओ तो एडवर्टीजमेंट हो गया था ना, तो वो सप्लाई बन गया था। तो यहाँ पे अगर नॉर्मली वो बेंच दान दे के आया तो कोई सप्लाई नहीं है, लेकिन अगर उसने एडवर्टीजमेंट करवा लिया तो सप्लाई हो गया। फिर समझ में आ रहा है क्या? <clears throat> इतना समझ में आ रहा है? ये क्लियर हुआ? अब पर्सन खुद ही अपने आप में ब्रांड हो, कोई कह रहा है जैसे मोदी जी ब्रांड है, शाहरुख खान ब्रांड है, डोनेट बाय शाहरुख खान, तो भी फिर एडवर्टीजमेंट नहीं है। अब लॉ कोई पर्सन स्पेसिफिक थोड़ी बनेगा, लॉ कोई पर्सन स्पेसिफिक थोड़ी बनेगा, ठीक है। तो अपन ने क्या बताया, देखो डोनेशन के बारे में सर्कुलर क्या है, ध्यान से सुनना, कि जीएसटी नहीं लगेगा अगर ये आपने तीनों कंडीशन सेटिस्फाई कर दी तो। जीएसटी नहीं लगेगा अगर आपने तीनों कंडीशन सेटिस्फाई कर दी तो। कौन सी? आपने डोनेशन दिया है किसी भी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन को, जैसे मंदिर को दिया है, स्कूल को दिया है, है ना, ठीक है। वरना तो अगर ऐसा प्रोविजन नहीं होता, वरना तो पता है क्या होता, जैसे सपोज करो, सुनना मेरी बात, सपोज करना कि हर, हर इंसान ही ये बोलता, जैसे मान के चलो करण कौन है, करण मेरा रिलेटिव है, करण मेरा रिलेटिव है, और मैंने इसको एक आईपैड दे दिया, मेरे आईपैड का दुकान है, मेरा आईपैड एप्पल का शोरूम है मेरा, मैंने इसको एक आईपैड दे दिया फ्री में, और मैंने बोला डोनेशन है डोनेशन, बदले में कुछ नहीं ले रहा, डोनेशन है। ऐसे तो फिर कोई भी किसी को डोनेशन दिखा देगा और जीएसटी नहीं लगेगा फिर। तो इन्होंने बोला है कि डोनेशन आप चलते फिरते किसी को भी नहीं दे सकते। चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन को अगर आप डोनेशन दे रहे हो, अगर आप चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन जैसे जो इनकम टैक्स एक्ट के twelve double A twelve A B में रजिस्टर्ड होती है ना, मंदिर हो गए, तो आपको क्वेश्चन में लिखा हुआ होगा चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ठीक है। तो डोनेशन कोई भी दे, चाहे कोई फर्म दे चाहे कोई इंडिविजुअल दे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई कंपनी दे। अगर आप डोनेशन दे रहे हो किसी भी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन को, और जो आपने डोनेशन दिया है ना उसका नेचर गिफ्ट वाला नेचर होना चाहिए। Payment has a characteristic of gift और डोनेशन, वो भावना गिफ्ट वाली होनी चाहिए। उसका मकसद ये नहीं होना चाहिए कि भाई पैसा देके, जैसे अंबानी जी ने अभी केदारनाथ में पांच करोड़ रुपए दिए, अब उनका मकसद ये नहीं था कि भाई केदारनाथ में जियो का बोर्ड लगाओ, प्योर था कि भाई डोनेशन या गिफ्ट देंगे। Purpose is philanthropic and not for advertisement. Purpose बड़ा क्लियर होना चाहिए, फिलेंथ्रोपिक पर्पस होना चाहिए, कोई एडवर्टीजमेंट वाला पर्पस नहीं है, कोई मन में ऐसा नहीं है कि हम इससे एडवर्टीजमेंट करवाएंगे। तो अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो वो गिफ्ट माना जाएगा और गिफ्ट पे कोई वो डोनेशन माना जाएगा और डोनेशन पे कोई जीएसटी नहीं लगता। भाई अगर आप मंदिर को सिंपल पैसा दान दे के आते हो तो वो कंसिडरेशन ही नहीं है ना, कंसिडरेशन ही नहीं है वो तो। समथिंग इन रिटर्न, बदले में क्या मिला आपको? आपने मंदिर में इक्यावन सौ रुपए चढ़ाए, fifty one hundred rupees you have donated fifty one hundred rupees to a temple, that is not consideration because you didn't get something in return, it is just merely flow of money, one sided transaction, it is one sided transaction. तो उसको कंसिडरेशन ही नहीं है तो सप्लाई नहीं है। बट अगर आपने एडवर्टीजमेंट करवा लिया तो कंसिडरेशन हो गया, सप्लाई हो गया, ठीक है। कंसिडरेशन देखो सप्लाई कैसे हुआ, मान के चलो कि मैं पब्लिशिंग हाउस हूं, मेरा एक, मैं प्रिंटर हूं, पब्लिश करता हूं मैं चीजों को, और मैंने क्या किया, हॉस्पिटल में एक बेंच डोनेट कर दी, उस पर पूरा अपना नाम लिखा, एड्रेस लिखवा दिया। तो आप देखो चारों कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है क्या भाई? All forms of supply of goods and services, all forms of supply of goods and services के अंदर आठ नाम आ रहे हैं, sale, transfer, barter, lease, licence, rental, exchange. इनके अलावा भी कुछ भी आ सकता है, ठीक है, इनके अलावा भी कुछ भी आ सकता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही है। All forms of supply of goods and services made और agreed to be made, consideration भी है, और in the course of furtherance of business. भाई मेरा बिजनेस है पब्लिशिंग हाउस का, मैं अपने बिजनेस का नाम लिखवा के आ रहा हूँ, मेरे धंधे का, धंधे का ही तो पार्ट हो गया, बिजनेस का ही तो नेचर हो गया मेरा, in the course of furtherance of business, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए तो मैंने वहां पे एडवर्टीजमेंट करवाया मैंने, ठीक है।
तो क्या हुआ, सुनना मेरी बात, तो सप्लाई हो गया। तो कुल मिला के थीम क्या है कि अगर it is just donation only, अगर डोनेशन ही है और बदले में कोई एडवर्टीजमेंट वाला पर्पज नहीं है, सिंपल सा क्रक्स इतना ध्यान में रखो कि सिर्फ और सिर्फ डोनेशन है और एडवर्टीजमेंट जैसा कुछ नहीं है, तब तो कोई सप्लाई नहीं है क्योंकि कंसिडरेशन ही नहीं हुआ। और डोनेशन है बट साथ में एडवर्टीजमेंट करवा लिया आपने, तो फिर वो सप्लाई मान लेंगे, ठीक है। अब इस पे क्वेश्चन देखते हैं, देखो आ जाओ क्वेश्चन करते हैं, देखो आ जाओ। जैसे क्वेश्चन नंबर वन ही है, क्वेश्चन नंबर वन क्या बोलता है, एग्जाम में भी आया हुआ क्वेश्चन है, एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन आया था वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब देखो क्या लिखा हुआ है, Rudraksh Kapoor, owner of Rudraksh publishing house Ghaziabad UP. मेरे बनाए हुए क्वेश्चन नहीं है, सारे आईसीआई के क्वेश्चन है ये। एग्जाम में क्या क्वेश्चन आया था वो भी सब आईसीआई का ही, आईसीआई के स्टडी मेट का क्वेश्चन है, मैंने कुछ नहीं बनाया, ठीक है। तो रुद्राक्ष कपूर ओनर ऑफ, अब आप पढ़ना इसको ध्यान से ना, फिर आंसर देना। Rudraksh Kapoor owner of Rudraksh publishing house Ghaziabad UP donated some money to Divya Prakash charitable trust in the memory of his late father. उसने कोई पैसा दान में लिया अपने फादर की मेमोरी में। The Divya Prakash charitable trust constructed a room in the memory of his, the Divya Prakash charitable trust constructed a room in the school run by it from such donation. कुल मिला के एक पब्लिशिंग हाउस है जिसने क्या किया, एक पैसा दान दिया एक चैरिटेबल ट्रस्ट को अपने फादर की मेमोरी में, और उन्होंने क्या किया, एक रूम बनवा दिया स्कूल के अंदर और उसके ऊपर लिखवा दिया donated by Rudraksh Kapoor in the memory of his father, ठीक है। कुल मिला के एक चैरिटेबल ट्रस्ट था, स्कूल था, उसको पैसा दान दिया और स्कूल में एक रूम बनवाया उस पैसे से, और रूम के ऊपर लिखवा दिया कि भाई इस पर्सन ने डोनेट किया है अपने फादर की मेमोरी में। On the door of the room so constructed. Examine whether the money donated by Rudraksh Kapoor is liable to GST. आपसे पूछा है कि इस पैसे पे जीएसटी लगना चाहिए नहीं लगना चाहिए। अब आप सब बोलोगे नहीं लगना चाहिए, वो तो पूरा हिंदुस्तान ही लिख के आ जाएगा कि नहीं लगना चाहिए, ठीक है, ये तो पूरा हिंदुस्तान ही लिख के आ जाएगा कि नहीं लगना चाहिए, ठीक है। बट अब नंबर कैसे मिलेंगे, पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा ना, अगर तीन नंबर का पहला वाला पार्ट होगा तो आपको एक ही मिलेंगे। अब आपको लिखना क्या है, बच्चों को ये नहीं पता लिखना कैसे है। अब आप कितना ही लॉ पढ़ लो, कितना ही कॉन्सेप्ट पढ़ लो, कितने ही ज्ञानी बन जाओ, नंबर नहीं आएंगे तो सब नील बटा सन्नाटा, नील बटा जीरो, मतलब नहीं है किसी भी चीज का फिर कुछ, नंबर नहीं आए तो। अब लिखना कैसे है, आप ऐसे लिखो, सर्कुलर नंबर तो याद करने नहीं है, वो तो कभी होने भी नहीं है, कोई रोबोट तो है नहीं, और अगर कोई याद कर ले तो दो चार अटेम्प्ट की तैयारी कर लेना, क्योंकि तो सर्कुलर नंबर ही याद करते रह जाओगे फिर तो।
तुमको क्या लिखना है, अभी तुम्हारे जो भी डाउट्स है ना मैं सॉल्व करूंगा चैट बॉक्स में, डोंट वरी, स्क्रैप वाला और फर्म वाला जो भी है सुनना। It is clarified that in the case of donation received by a charitable institution, आपको सर्कुलर का नंबर नहीं लिखना, आपको ये लिखना है it is clarified that in case of donation received by a charitable institution, कोई डोनेशन मिला किसी भी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन को, when the name of the donor displayed in the recipient institution premises in such a manner, भाई जो डोनेशन देने वाला है ना उसका नाम लिखा हुआ है, in such a manner which can be said to be an expression of gratitude and public recognition of donors act of philanthropic and not aimed at giving publicity to the donor in such a manner that it would be an advertisement of। आप बोलोगे अरे राम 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 ये कैसे लिख के आएंगे, कीवर्ड्स लिख के आने हैं आपको। कीवर्ड्स कौन से हैं, ये कीवर्ड्स तीन है। पहले आपको ये लिख, देखो ये लिख के आना जरूरी है सब, सब सबसे जरूरी क्या है, GST is not liable where all the following three conditions are satisfied. Gift or donation is made to charitable organization, payment has the character of gift or donation, purpose is philanthropic and not advertisement. अब आप लोग तो ये लिख के आओगे, मैं गारंटी से बोलता हूं 95% हिंदुस्तान ये तीनों लाइनें नहीं लिख के आएगा। क्वेश्चन की प्रैक्टिस ही नहीं है। आप छह और सात बार जब मैं आपको रिवीजन कराऊंगा तो आपके दिमाग में फिट हो जाएगा, पहली बार तो आपको भी अजीब लगेगा। अब ये तीनों कंडीशन अगर आप लिख के आए, फिर आप कहानी लिखोगे ना, आप शुरुआत यहीं से भी कर सकते हो कि GST is not liable where all the three condition are satisfied, कि गिफ्ट और donation is made to charitable organization, payment has the character of gift और donation and purpose is philanthropic and not advertisement. Philanthropic मतलब कोई कॉमर्शियल गेन नहीं हो रहा आपका, ठीक है। फिर लिख के आओ आप आगे, इट इज क्लैरिफाइड दैट कि डोनेशन अगर किसी से मिली है और डोनर, डोनर का नाम लिखा हुआ है in such a manner which can be said, पर उससे सिर्फ नाम क्यों लिखवाया उसने कि एक्सप्रेशन ऑफ ग्रेटिट्यूड, कि हाँ भाई मैं अपने दादा पिताजी के लिए दादाजी के लिए ग्रेटिट्यूड प्रदान कर रहा हूँ, in such a manner to be an expression of gratitude and public recognition. भाई समाज में थोड़ा वट बढ़ेगा कि भाई फलाने के बंदे ने एक स्कूल में कमरा दान कर दिया है ना। Public recognition of donor act of philanthropy not aimed at giving publicity. तो आप इसमें कीवर्ड क्या लिख के आना, underline expression of gratitude keyword हो गया एक तो, कि भाई पर्पस ग्रेटिट्यूड का पर्पस था हमारा, और दूसरा कीवर्ड क्या हो गया, not aimed at giving publicity, publicity वाला पर्पस नहीं था। तो ये कीवर्ड लिख के आओ और ये तीन लाइनें लिख के आओ। फिर एक एंड में क्या करके आओ, ये आपने क्या कर दिया, प्रोविजन लिख दिया, ये पहले प्रोविजन लिख दिया। अब सुनना मेरी बात, जैसे ये क्वेश्चन दे रखा है वन ए, फिर देखो वन बी, वन बी भी डोनेशन से रिलेटेड ही है। अगर आप वन बी को पढ़ोगे ना तो वो भी डोनेशन से रिलेटेड ही क्वेश्चन है। तो अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें दो तीन चार पार्ट दे रखे हों और वो सारे पार्ट एक कॉमन प्रोविजन से सॉल्व होते हों, वो सारे पार्ट कॉमन प्रोविजन से सॉल्व होते हों, ठीक है। अब एग्जाम में आपको आंसर कैसे लिखना है मैं आपको टिप बताता हूं।
आपने ये स्टेप फॉलो कर लिए ना, हर आंसर में आप कोई सा भी आंसर उठा के देखो, आईसीएआई का एक सेट पैटर्न है, इसी फॉर्मेट में आंसर लिखता है। वो पैटर्न मैं कल आपको क्लास में बताऊंगा जो अपनी ऐप पे होगी, ठीक है। एक सेट पैटर्न है, उसी पैटर्न में आंसर चलेंगे। आप कोई सा भी क्वेश्चन लिया हो, उसी पैटर्न में आईसीएआई लिखता है और उसी पैटर्न में आपको नंबर मिलेंगे। देखो बात ऐसी है कि अगर हमें बैंक लूटना है ना, तो बैंक में कौन सा एम्प्लॉय कहाँ बैठता है, कैसे बैठता है, क्या क्या लूप होल्स हैं, वो ढूंढने पड़ेंगे। अगर हमें आईसीएआई से नंबर लेने हैं तो हमको देखना पड़ेगा आईसीएआई के क्या लूप होल्स हैं, कहाँ से नंबर मिल सकते हैं, क्या तरीका है इनका, पूरे नंबर ले सकते हो आप। तो एक प्रोसेस सीख गए अगर आप, ठीक है, हमको तो एक्सपीरियंस हो गया, प्रोसेस सीख गए नंबर आ जाएंगे, ठीक है। प्रोसेस सीख गए अगर आप तो नंबर आ जाएंगे। Getting it? Mohit ji thank you आपके कॉम्प्लीमेंट के लिए। और ये जो आप पैसे भेज रहे हो ये मत भेजो, आप एक रुपये भी भेजते तो भी मैं आपका कमेंट पढ़ता और दिख रहा था वो। और ये पैसे मत भेजो, आपकी हेल्प हो पाई किसी भी, इतने बच्चे पढ़े, बस that is a expression of gratitude for me, है ना, अच्छा लगा। And stay in touch, future में भी कभी भी नीड पड़ती है, like in case of job, CV refer, कुछ भी, I am always there, always always there, ठीक है। चलिए सुनना मेरी बात आगे ध्यान से। तो मैंने आपको क्या बताया, आपको पता होना चाहिए कि भाई नंबर किस तरीके से देंगे ये लोग, गेटिंग इट। अब because of this process only अभी भी रिजल्ट आएगा, आप देखना, आई गेट बेट यू कि मोर देन 50 से 60% जितने भी बच्चे हैं ना टोटल, उनकी एग्जाम्पशन आ जाएगी, क्योंकि सीख गए ना प्रोसेस, और यही प्रोसेस आपके बाकी सब्जेक्ट्स में काम आएगा। तो एक बार सीख जाओ, हर एग्जाम को क्रैक करने का एक पैटर्न होता है। ट्वेल्थ का अलग था, एनसीईआरटी पढ़ के जाओ, उनका भी अलग पैटर्न था। यूपीएससी का अलग है, आईसीएआई का अलग है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दोगे उसका अलग पैटर्न है, कैट का अलग पैटर्न है। तो आई कैन हेल्प यू, मतलब मैंने जो जो एग्जाम अपेयर किए ना, अब जैसे कैट का एक बड़ा सिस्टमेटिक पैटर्न है, कैट के अंदर, कैट के अंदर अगर आपने 50 प्लस टेस्ट सीरीज दे लिए कैट के अंदर, तो आपका कैट निकलता हुआ है। 50 प्लस टेस्ट सीरीज अगर आपने दे लिए तो। हर एग्जाम का एक सिस्टमेटिक पैटर्न है, वो अगर आप करोगे ना follow, because I have appeared in all these exams, ठीक है, I have qualified for many PSUs के एग्जाम होते हैं ना, कोल इंडिया हो गया, और तुम्हारे स्टेट के भी होते हैं, like accounts officer, finance officer, वो जो बनाते हैं आपको असिस्टेंट मैनेजर वाले होते हैं, तो जिनमें पैकेज आपको 20 लाख से ऊपर ही मिलेगा। इनका भी एक अलग पैटर्न होता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की भर्ती निकलती है अलग से, वैकेंसी निकलती है, लोगों को पता ही नहीं है। लिमिटेड चार्टर्ड अकाउंटेंट बैठते हैं, उसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है लोगों को पता नहीं है, बड़ा सिस्टमेटिक एग्जाम होता है। पीएचडी वाला एग्जाम, सबका अलग अलग पैटर्न है, तो आईसीएआई का अलग पैटर्न है अपना। तो पैटर्न सीख गए ना तो नंबर मिलेंगे। तो कीवर्ड लिख के आने हैं आपको, अब आप जैसे ये देखो, आगे देखो क्या लिखा हुआ है, ध्यान से सुनना। तो अपन ने इस क्वेश्चन में अब ये दो पार्ट दे रखे हैं, वन ए और वन बी। अब जब मल्टीपल पार्ट दे रखे हो ना, तो सबसे पहले कॉमन प्रोविजन लिख के आओ, फिर उस, उस पर्टिकुलर पार्ट का आंसर लिख के आओ। तो अपन ने कॉमन प्रोविजन लिखा कि जीएसटी नहीं लगता, ये तीनों, और फिर आप लिख के आओ कि एक्सप्रेशन ऑफ ग्रेटिट्यूड होना चाहिए और पब्लिसिटी वाला नहीं होना चाहिए, कॉमन प्रोविजन लिखा। अब आप लिख के आओ वन ए का आंसर। वन ए क्या बोलता है, in the backdrop of our discussion, जो हमने ऊपर डिस्कशन किया, since in the given case the way the name of Rudraksh Kapoor is displayed on the door of the room, उसका नाम लिखा हुआ है, ठीक है, it is only an expression of gratitude. अब इस, इस में आपको ये कीवर्ड अंडरलाइन, जब आपके पास बुक आ जाएगी ना, आपने प्रिंट तो ले रखे होंगे, बुक आ जाएगी तो मैं वापस अंडरलाइन करवा दूंगा, तो मैं पूरी बुक में आपको वहीं के वहीं अंडरलाइन करवाता चलूंगा, जिससे एग्जाम से एक दिन पहले हमको यही समझ नहीं आता कि क्वेश्चंस का रिवीजन करें या कॉन्सेप्ट का रिवीजन करें। अब आपको समझ में आएगा कि भाई एग्जाम से एक दिन पहले करना क्या है, क्योंकि असली खेल ही एग्जाम से एक दिन पहले का है। आप कितना ही पढ़ लो, कई लोग हैं वो चार चार मॉड्यूल बना बना के दे देते हैं। मैं बोलता हूँ आप इनको कितना ही मॉड्यूल दे दो, ये खुश हो जाएंगे, आप इनको आज सेटिस्फाई जरूर कर दोगे कि देखो वाओ कितना इनडेप्थ पढ़ा रहे हैं, ये दे रहे हैं, इतनी मोटी बुक है, पर वो बच्चा एग्जाम से एक दिन पहले रिवाइज ही नहीं कर पाएगा उसको, और वो बच्चा फिर फेल होगा या कोई ना कोई टॉपिक छोड़ के जाएगा। और जो टॉपिक आप एग्जाम से एक दिन पहले छोड़ के जा रहे हो, आप यकीन मानो आपने चाहे उसको पहले दस बार पढ़ा हो, लेकिन एग्जाम वाले दिन अगर वो रिवाइज नहीं हुआ तो वो जीरो है, ठीक है। मन को भी लगता है कि नहीं पढ़ के जा रहे हैं, छोड़ के जा रहे हैं, वो जीरो हो जाता है, ठीक है। अब वो एग्जाम से एक दिन पहले जो वन पॉइंट फाइव डेज मिलते हैं, भाई पढ़ाई ऐसी करो ना जो उस टाइम समअप हो पाए, वहां उस टाइम दो दिन दो बार रिवाइज हो पाए, उस डेढ़ दिन में दो बार रिवाइज हो पाए। That should be your strategy. तो अभी से उस स्ट्रेटेजी पे, तो this batch is like that only, ठीक है, कि आपके एग्जाम से एक दिन पहले का काम पूरा हो जाए, ठीक है। तो अब आपको इसमें कीवर्ड क्या हो गया कि, कि उसने जो डोनेशन दिया ना रुद्राक्ष कपूर ने, it is only expression of gratitude and public recognition of Rudraksh act of philanthropy and not advertisement. ये आपको लिख के आना है। There is no reference mention of the publishing house with, ऐसा कोई भी क्वेश्चन में कोई चीज नहीं दे रखी, सिर्फ अपना नाम ही तो बताया उसने। अब आप बोल रहे हो कि सर कोई बंदा अपनी फर्म का नाम बता दे, नाम बताना एडवर्टीजमेंट नहीं है, ऐसा सर्कुलर ने क्लैरिफाई कर दिया। अब भले ही आपकी फेमस फर्म हो, आप बहुत ब्रांड हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Thus the money donated by Rudraksh Kapoor is not liable to GST. चलिए आगे बढ़ते हैं, सेकंड वाला देखो। In the above question, if, if Divya Prakash Charitable Trust had written on the door of the room, अगर दिव्य प्रकाश ने रूम के डोर पे लिखा हुआ है constructed from the money donated by Rudraksh Kapoor in the school, room पे क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि रूम बना हुआ है money donated by Rudraksh Kapoor in the school run by it Rudraksh publishing house Ghaziabad UP, ऐसा पूरा का पूरा एड्रेस लिखा हुआ है उसके डोर के ऊपर, उसके डोर के ऊपर पूरा का पूरा एड्रेस लिखा हुआ है। रुद्राक्ष पब्लिशिंग हाउस तो ठीक था, पर साथ में गाजियाबाद, सॉरी देखो खाली उसका नाम होता ना, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में था रुद्राक्ष कपूर, खाली नाम था। अब उसने अपने बिजनेस का नाम लिखा, रुद्राक्ष पब्लिशिंग हाउस लिखा, अपना एड्रेस लिखा भाई, ठीक है। भाई बात बताओ, तुम अगर रुद्राक्ष पब्लिशिंग हाउस लिख रहे हो, गलत है ना, गलत है ना, गलत तो है ही। तो अब उस, उसके केस में क्या करना है, उस केस में आपको लिखना है कि भाई ये क्या है, एडवर्टीजमेंट हो रहा है, अपना एड्रेस लिखवा रहा है, सब लिखवा रहा है, तो there is a direct mention of his publishing house which is being advertise, advertise कर रहे हैं उसको कि हमारी पब्लिशिंग हाउस है, देखो, है ना। In such a case it is a supply of service by Divya Prakash charitable trust for consideration. Second का आंसर आप रीड करो। किस किस को क्लियर हुआ ये वाला पार्ट, किस किस को क्लियर हुआ? अभी इसका एक और क्वेश्चन कराऊंगा सर, बताओ समझ में आया एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आएंगे? चलो जी भाई, लॉ मेकर आप और हम ही है लॉ मेकर, आप तो ये मान के चलो। अब आप खुद ही समझ लो कि उन्होंने बोला कि यार देखो सिंपल अगर कर रहे हैं डोनेशन तो कोई एडवर्टीजमेंट नहीं है, बट अगर एडवर्टीजमेंट वाली खुशबू आ रही है तो आप समझ लो कि जीएसटी लगाओ फिर। मतलब देखो अंकित, अब फर्म के नाम पे भी बड़ा डिप्लोमेटिक केस है। अब जैसे सर्कुलर अपन ने पढ़ा, सर्कुलर अपन ने चीज देख ली, अब आप कह रहे हो कि सपोज करो एक फर्म ही डोनेशन दे, जैसे मान के चलो कि कोई पर्टिकुलर फर्म है, उसमें सारे लोग मिलकर डोनेशन दे रहे हैं, वो फर्म ही डोनेशन दे रही है, कोई कंपनी डोनेशन दे रही है, ठीक है। अब देखो वो अपना एड्रेस वगैरह पूरा लिखती है, ये सब करती है, तो एडवर्टीजमेंट है। पर अगर कोई इंडिविजुअल पर्सन देता है, खाली नाम लिखवाता है, वो तो क्लियर कट केस है कि एडवर्टीजमेंट नहीं है। फर्म का केस में भी अगर देखो तो डिबेटेबल इशू है फर्म का केस, क्योंकि सर्कुलर में क्या दे रखा है, सर्कुलर में ऐसा दे रखा है कि आप अपना क्या करते हो, पूरा बिजनेस का नाम एड्रेस वगैरह लिखवाते हो, ठीक है, तब तो वो एडवर्टीजमेंट है। अब अगर फर्म का कोई पर्टिकुलर पर्सन दे रहा है, जैसे सपोज करो मैं हूं, लेट्स सपोज मेरा एक बिजनेस है ए के जी क्ला-, ए के जी क्लासेस है ना, अब मैं लिखूं Akshansh Garg classes donated by Akshansh Garg classes, तो वो गलत हो गया। खाली मैं लिखूं डोनेटेड बाय अक्षांश गर्ग तो वो सही है, तो वो एडवर्टीजमेंट नहीं है। पर सपोज करो अब पूरी की पूरी कंपनी है, कंपनी के खूब सारे लोग मिलके दे रहे हैं, तो फिर वो कर सकते हैं, तो डिबेटेबल है। पर आपको इतना नहीं फंसाएंगे क्योंकि आईसीएआई कभी भी ऐसे क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा जो कंफ्यूजिंग हो, ठीक है। तो वो आपसे इसी तरह का क्वेश्चन पूछेगा जो अपने इस क्वेश्चन बैंक में दे रखा है।
एक क्वेश्चन और था डोनेशन पे शायद, वही क्वेश्चन था डोनेशन पे, वही एग्जाम में पूछा हुआ था, ठीक है। चलिए इस सप्लाई चैप्टर को अगले दो दिन और लगेंगे, दो दिन में खत्म हो जाएगा अगले, ठीक है, कल और परसों में मैक्सिमम, परसों के बाद हल्का सा आधा दिन और मान लो, क्वेश्चन सारे करेंगे ना इसलिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अब फटाफट से इसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं, फिर कल भी रिवीजन करेंगे सुबह। तो अभी तक अपन ने क्या देखा, गुड्स का मतलब क्या है, देखो सप्लाई क्यों पढ़ रहे हैं कि जीएसटी लगेगा या नहीं, वो कैसे पता चलेगा, सप्लाई से पता चलेगा, ठीक है। पहली बात गुड्स का मतलब क्या है, कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी है उसको गुड्स मानते हैं। मनी और सिक्योरिटीज गुड्स से बाहर है, मनी और सिक्योरिटीज सर्विस से भी बाहर है, बट मनी का कन्वर्जन वो सर्विस मानते हैं, सिक्योरिटीज में ब्रोकरेज वो सर्विस मानते हैं, ठीक है। गुड्स के अंदर एक्शनेबल क्लेम भी इंक्लूड होते हैं, और बेसिकली एक्शनेबल क्लेम में सिर्फ और सिर्फ लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगता है, क्योंकि एक्शनेबल क्लेम आगे जाके शेड्यूल थ्री में भी दे रखा है, क्योंकि शेड्यूल थ्री बोलता है कि ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे ना सप्लाई ऑफ सर्विस मानेंगे, जिसको हम नेगेटिव लिस्ट भी बोलते हैं। तो आगे जाके नेगेटिव लिस्ट में दे रखा है एक्शनेबल क्लेम वर्ड, इसका मतलब तो ये होना चाहिए कि भाई एक्शनेबल क्लेम पे कोई जीएसटी नहीं लगेगा, क्योंकि एक्शनेबल क्लेम में मतलब नेगेटिव लिस्ट में दे रखा है, इसका मतलब एक्शनेबल क्लेम ना तो गुड्स है ना सर्विस है, पर यहाँ तो गुड्स की डेफिनेशन में बोल रखा है कि एक्शनेबल क्लेम गुड्स है। तो वहां पे पता है क्या लिखा हुआ है नेगेटिव लिस्ट के अंदर कि एक्शनेबल क्लेम नेगेटिव लिस्ट में तो आते हैं, लेकिन other than lottery, betting and gambling, मतलब लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे क्या लगता है, लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग गुड्स माना जाएगा उसको, ठीक है। कुल मिला के एक्शनेबल क्लेम लिखा तो है लॉ ने यहाँ पे, बट अल्टीमेटली लॉटरी, बैटिंग और गैम्बलिंग पे ही टैक्स लगता है, ठीक है। इसको बढ़ाने के लिए किया। ग्रोइंग क्रॉप्स, जो growing crops and grass and things, तो ये दोनों पॉइंट साथ ही हैं, growing crops and grass and things attached to and forming part of the land which are agreed to be served before supply under a contract of supply. यहाँ पे एंड लिखा हुआ आएगा आप लोगों की बुक में, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि कोई कोई फसल वगैरह, कोई क्रॉप वगैरह है वो ऑलरेडी बिक चुकी है, कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, तो वो भी गुड्स माना जाएगा। ऐसे कोई काम का पार्ट नहीं है, ग्रोइंग क्रॉप्स वाला कोई काम नहीं आएगा आपके, ठीक है। सर्विस का मतलब क्या है, गुड्स के अलावा जो भी है वो सर्विस है, लेकिन मनी का कन्वर्जन वगैरह क्या है वो सर्विस का पार्ट मान लेंगे। कंसिडरेशन मतलब समथिंग इन रिटर्न, किसी चीज के बदले में आपको कुछ मिला, बट उसका मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए। जरूरी नहीं है कैश में ही हो, काइंड में भी चलेगा, बट मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए, उसको कंसिडरेशन बोलते हैं। कंसिडरेशन जरूरी नहीं है कि रिसीवर ही देगा, और कोई भी पर्सन दे सकता है, उसके बिहाफ पे चलेगा, लेकिन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट देती है तो वो इंक्लूड नहीं होगा कंसिडरेशन के अंदर। कंसिडरेशन के अंदर इंड्यूसमेंट और फोरबियरेंस भी इंक्लूड होगा। इंड्यूसमेंट मतलब किसी को प्रोवोक करना कि भाई तू ऐसा काम कर, हम तेरे को ये बेनिफिट देंगे, वो भी कंसिडरेशन हो गया।
फोरबियरेंस मतलब कुछ ना करने के लिए पैसे देना, कि भाई आप पढ़ाना बंद कर दो इतना पैसा ले लो, आप अपनी फर्म मत खोलो अगले तीन साल तक के लिए आप इतना पैसा ले लो, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, फोरबियरेंस हो गया, ठीक है। कंसिडरेशन में हमने देखा कि भाई ये सारी चीजें होनी चाहिए। कंसिडरेशन का मतलब समझ में आया। कंसिडरेशन हम पढ़ क्यों रहे थे? कंसिडरेशन हम इसलिए पढ़ रहे थे कि भाई पता होगा कंसिडरेशन है या नहीं है, तभी तो हम सप्लाई पढ़ पाएंगे। अब सप्लाई के अंदर हमने देखा चार पार्ट होते हैं। चार पार्ट कौन कौन से होते हैं सप्लाई के अंदर? चार पार्ट होते हैं जी सप्लाई के अंदर। चार पार्ट कौन कौन से होते हैं? All forms of supply of goods and services such as sale, transfer, barter, exchange, license, lease, rental, disposal, made or agreed to be made for consideration or in the course or furtherance of business। ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी तभी सप्लाई माना जाएगा, ठीक है। तो जैसे अपन ने एग्जांपल लिया था कि आप क्या कर रहे हो, किसी को एक स्कूल में बोलते हैं ना भाई तेरा इरेजर देना, आपने किसी को अपना इरेजर दिया तो हाँ ट्रांसफर तो हो गया, ऑल फॉर्म्स भी हो गया, मेड और एग्रीड टू बी मेड हो गया। इरेजर के बदले में आपने क्या लिया, उससे पेंसिल ले ली, कंसिडरेशन भी हो गया। अब इरेजर को अब आप क्या कर सकते हो, बार्टर भी मान सकते हो, ट्रांसफर भी मान सकते हो। बार्टर में तो क्या होता है कि वो सामान अब उसी का ही हो गया, आपने इरेजर दिया और इरेजर उसने रख लिया, पेंसिल उसकी आपने रख ली, वो तो हो गया बार्टर। ट्रांसफर मतलब थोड़े टाइम के लिए आपने दिया फिर वापस ले लिया, दैट इज ट्रांसफर, ठीक है। तो इतना इनडेप्थ मत जाओ, उनका कोई सेंस भी नहीं है क्योंकि लॉ में दे नहीं रखा ये, ठीक है। क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली ऑल फॉर्म्स बता देगा। तो क्या हो गया, ऑल फॉर्म्स भी हो गया, made agreed to be made हो गया, कंसिडरेशन भी हो गया। लेकिन इरेजर देना और पेंसिल देना ये कोई आपका बिजनेस थोड़ी है, तो in the course of furtherance of business नहीं है तो सप्लाई नहीं होगा। तो ये चारों कंडीशन देखनी पड़ेगी। जैसे डोमिनोज से आपने पिज्जा ऑर्डर किया, ठीक है, अब पिज्जा के बदले में आपने घड़ी दे दी, तो ऑल फॉर्म्स हैं, बिल्कुल सेल हो गई, मेड और एग्रीड टू बी मेड हो गई, कंसिडरेशन, कंसिडरेशन कैसे, क्योंकि पिज्जा के बदले में घड़ी भी तो दे दी, ठीक है। क्या in the course of furtherance of business है? हाँ जी, डोमिनोज का तो धंधा है, in the course of furtherance of business है, सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है आपको हमेशा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये सप्लाई मान लेंगे, जीएसटी लग जाएगा इस पे। बाकी अभी पहला दिन ही है, मतलब शुरू करे हुए थे, कल तो बेसिक था, चार पांच दिन में थोड़ी ग्रिप आएगी, ठीक है। दस दिन में एकदम कॉन्फिडेंट पोजीशन में आ जाओगे, जब सारे दो एक दो दो चैप्टर हो जाएंगे और सारे क्वेश्चंस हो रखे होंगे। पंद्रह से बीसवें दिन आपको लगेगा कि आप बिल्कुल एकदम परफेक्ट पोजीशन में चल रहे हो, ठीक है। सर स्क्रैप वाला डाउट, सर स्क्रैप अगर हम बेचे तो वो कोर्स ऑफ फर्दरेंस, अगर आप बिजनेस का कोई स्क्रैप बेच रहे हो, ठीक है, बिजनेस के सामान का, तो उसको course of furtherance of business मानेंगे। सब वैल्यूएशन चैप्टर में दे रखा है। मैं समझ रखता हूँ आपके मन में बहुत सारे सवाल आते होंगे अभी, बट धीरे धीरे क्लियर होंगे, क्योंकि वो सवाल अभी मैं क्लियर कैसे करूं कि जब मैंने आपको उसका रेलिवेंट प्रोविजन ही नहीं पढ़ाया, ठीक है। तो अभी फिफ्टी परसेंट भी अगर आपके दिमाग में बैठ रहा है ना, बस मोर देन सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा मैं एक्सपेक्ट कर भी नहीं रहा और इससे ज़्यादा बैठना भी मुश्किल है पहली बार में। फिफ्टी परसेंट बैठ रहा है, ठीक है, मल्टीपल रिवीजन से मैं बिठवा दूंगा साथ आपके दिमाग में। शुरू में वाइब्स कनेक्ट करने में टाइम लगता है, अगले चैप्टर से एक पहली बार में सत्तर परसेंट बैठना शुरू करेगा अगले चैप्टर से। ये चैप्टर थोड़ा बेसिक है ना इसलिए, ठीक है। बार्टर में दोनों ही सप्लायर है, दोनों ही कर रहे हैं काम, दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू सोचना है, ठीक है। आया समझ में आपको?
आज वाली क्लास पूरी आई समझ में? बताना कमेंट बॉक्स में आया नहीं आया, और लाइक कर देना वीडियो को जाने से पहले, ठीक है। कल मिलते हैं वही सुबह, और ऐप पे मिलेंगे आज, ऐप का डेमो टेस्टिंग भी हो जाएगा, ठीक है, डेमो कर लेंगे आज ऐप पे, ठीक है। चलिए चलिए, बाय बाय, टेक केयर, है ना।